नमस्कार दोस्तों, मैं Rahul Mishra और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल DCA में। उम्मीद करता हूं कि अब मैं लाइव हो गया हूं, मेरी आवाज जो है बहुत ही बुलंद तरीके से आप सभी को सुनाई दे रही है। आप सभी को very very happy new year, क्योंकि कल है नए साल का पहला दिन और ये मेरा सौभाग्य है कि आज मुझे आपको पढ़ाने का मौका मिल रहा है। आज आखिरी दिन है, लेकिन हम इस साल के आखिरी दिन आपसे मुलाकात कर पा रहे हैं। आप जो क्लास करने जा रहे हैं, मैं आपको बता दूं कि ये अब तक मैंने कितनी भी क्लासेज लूंगी, मुझे लगता है कि मैंने कम से कम दो ढाई हजार से ज़्यादा क्लासेज ली हैं यूट्यूब पर और पेड क्लासेस को मिला करके देखा जाए तो ये मेरी अब तक की सबसे ज़्यादा मेहनत वाली क्लास है। यानी कि इस क्लास को बनाने में मुझे जितनी मेहनत लगी है उतनी शायद ही किसी क्लास को लगी हो। जब हमने ये बैच लॉन्च किया था, अब जो लोग नए हैं उनको मैं ये बता दूं कि ये जो बैच है ये पेड बैच की क्लास है और इसके अलावा बाकी सभी क्लासेस आपको पेड बैच पर ही उपलब्ध हो पाएंगी। ये बैच जब हमने स्टार्ट किया था तो हमने सोचा था कि हम ये बीस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे और बहुत ही प्रॉपर तरीके से कंप्लीट करेंगे। थोड़ा सा बेसिक आइडिया कम होने की वजह से हमने क्या किया कि हमने कई सारे कोर्सेज मार्केट से परचेज किए, जो भी और लोगों ने STATIC GK के कोर्स बना रखे थे, सारे कोर्सेज लगभग हमने परचेज किए, उनको रिव्यू किया तो पता चला कि कोई किसी ने ये टॉपिक 30 मिनट में पढ़ा दिया है, किसी ने 40 मिनट में पढ़ा दिया है, किसी ने एक घंटे में पढ़ाया है, लेकिन उसको पढ़ने के बाद SSC का एक या दो प्रश्न के अलावा और कोई सॉल्व नहीं हो रहे थे। फिर हमारे पास चुनौती ये थी कि हम इस कोर्स को कैसे डिजाइन करें। एक तरीका तो ये था कि हम इस कोर्स को डिजाइन करने के लिए ऐसा करें कि पहले प्रीवियस ईयर के जो भी प्रश्न है उनको ले लें और उसके आधार पर इस कोर्स को डिजाइन करें। लेकिन उसमें थोड़ा सा डर यह था कि हो सकता है कि क्योंकि प्रीवियस ईयर के प्रश्न जो हैं वो ऐसा भी हो सकते हैं जो अब आगे ना पूछे जाए। फिर एक दूसरा तरीका होता है जो कोर्स डिजाइन करने के लिए होता है या कोर्स को पढ़ाने के लिए होता है कि आप किसी कोर्स को शुरू से अंत तक पढ़ाइए और फिर आप देखिए कि SSC ने या किसी भी एग्जाम ने उसके प्रीवियस ईयर प्रश्नों में वो कवर हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं। तो हमने दूसरा वाला मेथड अप्लाई किया। हमने क्या किया, कोर्स को जीरो से स्टार्ट किया और अंत तक लेकर के आए और फिर हमने देखा कि SSC ने जितने भी प्रीवियस ईयर प्रश्न पूछे हैं उसमें से 90 से पंचानवे प्रतिशत तक प्रश्न जो हैं वो इसमें आराम से कवर हो जा रहे हैं। एक आध प्रश्न जो उल्टा सीधा उन्होंने पूछा है वो भले ही यहाँ पे कवर ना हो तो उसकी बात अलग है। आपको ध्यान क्या रखना है, जो चीजें मैं आपको बताऊंगा, आज आप एक बहुत बड़ी चीज सुनने जा रहे हैं। हो सकता है कि आपको लगे कि बहुत सारा डेटा हो गया है, लेकिन यकीन मानिए कि ये वीडियो आपको कम से कम दो तीन बार देखना पड़ेगा। इसकी जो पीडीएफ है उसको आपको दो तीन बार पढ़ना पड़ेगा, तो चीजें जो है बहुत ही प्रॉपर तरीके से आपके दिमाग में बैठ जाएंगी। पढ़ने को आप पीडीएफ से भी पढ़ सकते हो, लेकिन बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं जैसे बोल तान, बोल आलाप, आलाप, गमक, ये कुछ ऐसे शब्द होते हैं जो हमें समझ में नहीं आते, तो इसके लिए आपको मेरी जरूरत पड़ेगी, वो मैं आपको आसानी से समझाऊंगा। अगर सब कुछ ठीक है, मेरी आवाज एकदम बुलंद तरीके से आपको सुनाई दे रही है तो फटाफट से लिख करके बताओ, हाँ सर आवाज आवाज एकदम सुनाई दे रही है, बढ़िया है, ठीक है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, तो वेरी गुड। ये मैं आज एक पाप करने जा रहा हूं, कान पकड़ता हूं मैं आप सभी के सामने, पाप ये करने जा रहा हूं क्योंकि जितना पुराना भारतीय इतिहास है उससे कहीं ज्यादा बड़ा भारतीय म्यूजिक का इतिहास है, यानी भारतीय संगीत का इतिहास है।
क्या आप समझते हैं कि भारतीय इतिहास को दो या ढाई घंटे में खत्म किया जा सकता है? नहीं किया जा सकता। तो मैंने ये पाप किया है कि मैंने भारतीय म्यूजिक के इतिहास को, भारतीय संगीत के इतिहास को एक दो से ढाई घंटे की क्लास के अंदर समावेशित करने की कोशिश की है। तो कहीं ना कहीं मैंने कुछ चीजें ऐसी हुई होंगी जिनको लेना चाहिए या बहुत सारा सम्मान देना चाहिए, उनको उचित सम्मान नहीं मिल पाए, तो ये पाप जरूर मैंने किया होगा। भारतीय म्यूजिक की तरफ चढ़ूं, बलूं, बढ़ूं आगे, मतलब चलूं आगे, उससे पहले मैं कुछ चीजें आपसे जानना चाहता हूं कि आपको क्या लगता है कि भारतीय संगीत जो है, जो भी INDIAN MUSIC है, उसमें तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक है सुर, एक है लय और एक है ताल। आपको समझ रहे हैं मैं कहां से शुरू करने वाला हूं? सुर, लय और ताल, तीनों में डिफरेंस क्या है? कोई भी आदमी मुझे ये बता सकता है। आराम से करिए, देखिए बड़बड़ में पढ़ेंगे, हड़बड़ी में पढ़ेंगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा, टाइम और वेस्ट होगा। बहुत रिलैक्स होके पढ़ो, चाय वाय रख लो अपने पास, टॉपिक एकदम बहुत डिटेल में खत्म किया जाएगा और ऐसा खत्म किया जाएगा कि SSC ना इसे बाहर पूछे ना पूछ सके, है ना। चुनौती है, चैलेंज के तरीके इसको लिया गया है और इससे बेहतर क्लास आपको मैं मतलब मैं तैयार नहीं कर सकता था। बाकी अब आपको कैसी लगती है वो आपकी बात है। मैंने पूछा सुर लय ताल में डिफरेंस क्या है, बेसिक डिफरेंस सुर लय और ताल में क्या है, कोई बता सकता है? सर आज आप कोरियोग्राफर बनके पढ़ाने वाले हैं। नहीं, सुर लय और ताल में बेसिक डिफरेंस क्या है, क्योंकि जो भी आपकी आज हम पढ़ेंगे सिंगर और घराना, इसको मैंने तीन पार्ट में ब्रेक किया है, तीन या चार पार्ट में ब्रेक किया है भारतीय संगीत को, पूरा भारतीय नृत्य एवं संगीत को। आज सिंगर है घराना, गायक और घर, उनके घराने। अगला क्लास जो आएगा वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स पे आएगा, यानी कि जो भी आपके वाद्य यंत्र होते हैं उन पर आएगा। इसके बाद वाला जो क्लास आएगा वो इंडियन क्लासिकल डांस के ऊपर आएगा, और अगर जरूरत पड़ी तो एक और क्लास आएगा इंडियन फोक डांस के ऊपर। तो इस तरीके से चार पार्ट में ये कंप्लीट हो जाएगा। आज वाली क्लास थोड़ी सी लंबी हो सकती है। मैं पूछ रहा था सुर लय ताल में डिफरेंस क्या है, किसी को पता है? कोई कह रहा सर सुर बोलते हैं ताल बजाते हैं, यानी एग्जैक्टली मैं आप लोगों की हालत भी मेरी जैसी है, जिसको संगीत में सिर्फ इतना पता है सारे गामा पादा नीसा, है ना। तो सात सुर होते हैं। एक्चुअल में जो सबसे छोटी इकाई है किसी भी गायन की वो है स्वर, उन्हें सुर कहा जाता है। जैसे सा रे गा मा पा धा नी सा, सात स्वर जो है वो भारतीय गायन में इस्तेमाल किए जाते हैं, जिन्हें सप्तक कहते हैं। सप्तक, ये प्रश्न बता रहा हूं मैं कितने सप्तक हुए, सात। तो सात सुर हैं और सात सुरों को आप एक रिपीटिशन पैटर्न पे ले आए, जैसे टक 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 टक, या मान लीजिए घड़ी चल रही है टिक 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 टिक, कोई चल के आ रहा ठक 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 ठक, घोड़ा चल रहा टपड़क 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 टपड़क। तो ये जो है ये एक पूरा रिपीटिशन पैटर्न है, एक ही सा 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 रे रे रे, एक ही सुर को लेकर के सा सा स्वर को लेकर सा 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 सा, that is ताल।
टेम्पो चलती है आपके यहाँ, पता है टेम्पो को टेम्पो क्यों बोलते हैं? क्योंकि उससे जो आवाज आती है ना वो टेम्पो टाइप की होती है। टेम्पो दो तरह के टेम्पो होते हैं, यानी जो लय होती है वो भी दो तरह की होती है। मैं लय, मैं उल्टा बोल दिया, लय होती है, लय भी जो होती है वो दो तरह की होती है। जैसे सा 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 सा, सा जल्दी जल्दी बोला तो फास्ट टेम्पो में हो गया, सा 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 धीमे धीमे बोला तो स्लो टेम्पो हो गया। तो ये क्या हो गई, लय हो गई। मतलब किसी भी सुर का रिपीटिशन पैटर्न जो है वो लय है। और अगर हम इसमें एक साइकिल डाल दें, साइकिल मतलब जैसे सा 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 रे सा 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 रे सा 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 रे, तो ये क्या हो गई, ये ताल हो गई। इसे कहते हैं सुर लय ताल। यानी कि अगर सुर स्वर को आप रिपीटिशन पैटर्न में ले आए तो लय बन जाएगी। लय में आपने पीरियोडिकली कुछ इंसर्ट करके साइकिल में उसको ले आए तो वो हो गई ताल। समझ गए मेरी बात को? तो ये पूरा जो भारतीय संगीत है ये सुर लय ताल पर आधारित है। शुरू करते हैं भारतीय संगीत यानी INDIAN MUSIC. बेसिकली जो INDIAN MUSIC है वो मान सिंह तोमर के जमाने से माना जाता है। जब से इसका मतलब बारे में, इसके बारे में लेखन पढ़न शुरू हुआ, वाकई में इसको किया गया। ऐसे तो वेदों के समय से चलता चला आ रहा है, वेद हो गए, आपके गोपाल दास हो गए, आपके स्वामी हरिदास हो गए, तो बहुत सारे लोग चलते चले आ रहे हैं। लेकिन इसका मेन जो श्रेय जाता है भारतीय संगीत को शुरू करने का, वो जाता है अलाउद्दीन खिलजी के समय एक हुआ करते थे अमीर खुसरो। तो आप उन्हें कह सकते हैं कि अमीर खुसरो ने ही भारतीय संगीत को प्रॉपर विधा में बांटा। हिंदुस्तानी म्यूजिक को, भारतीय म्यूजिक को दो पार्ट में ब्रेक किया जा सकता है, एक नदर्न म्यूजिक, एक सदर्न म्यूजिक। नदर्न म्यूजिक यानी उत्तर भारत में जो म्यूजिक गाया जाता है उसे कहा जाता है हिंदुस्तानी म्यूजिक, और आपके साउथ इंडिया में जो म्यूजिक गाया जाता है उसे कार्नाटिक म्यूजिक। आपका SSC जो दीवाना है वो हिंदुस्तानी म्यूजिक का दीवाना है, क्योंकि हिंदुस्तानी म्यूजिक के अंदर बहुत सारे इंप्रोवाइजेशन हुए, समय के साथ बहुत सारे बदलाव हुए। कभी इसमें मुगलों का प्रभाव पड़ा, कभी इसमें पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव पड़ा, इवन देशज शब्दों का भी प्रभाव पड़ा। जैसे अगर आपको कोई गाना गाना है तो आप शुद्ध हिंदी में गा सकते हैं, क्या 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 क्या, कहीं और चले गए तो काहे काहे काहे, है ना, के के के। तो ये अलग अलग देशज शब्दों की वजह से भी अलग अलग तरीके की विधाएं जो है वो नदर्न इंडिया में दिखाई दी, जबकि सदर्न इंडिया में यानी दक्षिण भारत में एक ही जैसी परंपरा दिखाई देती है। अगर हम बात करें बेसिक डिफरेंस की हिंदुस्तानी म्यूजिक और कर्नाटिक म्यूजिक के बीच में जो डिफरेंस था, हिंदुस्तानी म्यूजिक जो है वो पूरी तरीके से आपका आधारित है, जितना गायकी पे जोर दिया जाता है उतना ही इंस्ट्रूमेंट पे जोर देते हैं। नहीं, गायकी पे ज्यादा जोर देते हैं, इंस्ट्रूमेंट पे उतना जोर नहीं देते। मतलब आप हिंदुस्तानी म्यूजिक को बगैर इंस्ट्रूमेंट्स के भी गा सकते हैं, जबकि कर्नाटिक म्यूजिक में दोनों पर बराबर जोर रहता है, यानी कि आप इसे बगैर इंस्ट्रूमेंट्स के नहीं गा सकते। ये बेसिक डिफरेंस है। दूसरा ये है, ये ज, ये तब जैसा था अमीर खुसरो के जमाने में, आज भी वैसा है, जबकि हिंदुस्तानी म्यूजिक में बहुत सारे बदलाव आए हैं। तो सबसे पहले शुरुआत करेंगे हिंदुस्तानी म्यूजिक से। हिंदुस्तानी म्यूजिक के बारे में बात करेंगे। दोनों संगीत की जो ऐतिहासिक जड़ें हैं वो भरत मुनि के नाट्य शास्त्र में मिलती हैं। पूरा हिंदुस्तानी म्यूजिक या INDIAN MUSIC जो है वो भरत मुनि के नाट्य शास्त्र से ही प्रादुर्भाव हुआ है, वहीं से ही आया है।
भरत मुनि का जो नाट्य शास्त्र है वो 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक बिलोंग करता है। कब बिलोंग करता है? 200 ईसा पूर्व से 200 ईस्वी तक बिलोंग करता है। इसकी जो ऐतिहासिक जड़ें हैं वो 14वीं शताब्दी में ये अलग हो गए। कब? जब आपका अमीर खुसरो आए। अमीर खुसरो 14वीं शताब्दी में आते हैं और वो बाकायदा इसको क्या करते हैं, अलग अलग कर देते हैं। हिंदुस्तानी म्यूजिक में इम्प्रोवाइजेशन होने लगते हैं, उनमें कुछ बदलाव आने लगते हैं और हिंदुस्तानी शाखा जो है वो अलग हो जाती है कर्नाटिक म्यूजिक से। हिंदुस्तानी शाखा जो है वो शुद्ध सप्तक का प्रयोग करती है, प्राकृतिक नोटों के सप्तक। प्राकृतिक नोटों के सप्तक मतलब सा रे गामा पाधा नीसा का प्रयोग इसमें प्रॉपर किया जाता है, जबकि कर्नाटिक म्यूजिक में इन सुरों का प्रयोग नहीं किया जाता। प्राचीन काल में गुरु शिष्य की परंपरा से ये एक दूसरे से शुरू हुआ था। मतलब कोई गुरु होते थे वो अपने शिष्यों को पास करते थे, बताते थे कि भाई ऐसे गाना गाओ, वैसे गाना गाओ। इस तरीके से हिंदुस्तानी म्यूजिक में गुरु शिष्य की परंपरा प्रॉपर तरीके से दिखाई देती है। प्रमुख वाद्य यंत्रों में तबला, सारंगी, सितार, संतूर, बांसुरी और वायलिन है। यह राग प्रणाली पर आधारित है। राग क्या होते हैं? राग एक मधुर पैमाना होता है जिसमें मूल में सात स्वर होते हैं, वही सारे गामा पादा निशा। राग को आप ये भी कह सकते हैं कि मूड के हिसाब से, यानी कि किस तरीके का मूड है, किस तरीके के मूड में ये गाना गाना है, उस तरीके का राग बोला जाता है। एक तरह से इसका आपको ये समझना है कि ये एक स्केल है। जैसे अगर मान लिया जाए कि बसंत राग के अंदर गाना है या भैरवी राग के अंदर गाना है, तो उसका प्रॉपर एक स्केल होगा, आपको उसी के अंदर गाना गाना पड़ेगा। और ये पूरा का पूरा हिंदुस्तानी म्यूजिक के अंतर्गत आता है। तो हिंदुस्तानी म्यूजिक की जो सबसे बड़ी विशेषता है गुरु शिष्य परंपरा। तबला, सारंगी, सितार, संतूर, बांसुरी और वायलिन प्रमुख हैं, जबकि जब दक्षिण भारत में आप जाएंगे वहां पे मृदंगम, घटम, मंजीरा, इन सब का प्रयोग ज्यादा होता है। तो वाद्य यंत्र भी दोनों में अलग अलग है। यहां पर राग पर आधारित मूल सात स्वर मिलते हैं और ये सात स्वर जो है इनसे जुड़ा हुआ प्रश्न एक बार पूछा गया था कि आपके दोनों मिला लिए जाएं, शुद्ध और विकृत, तो कुल मिला के स्वरों की संख्या कितनी है? तो हिंदुस्तानी म्यूजिक के अंदर सात स्वर हैं। सदज, सदज जिसे मोर की आवाज से लिया गया है, पीकॉक से लिया गया है, एक एक टर्म जो है वो काफी इंपॉर्टेंट है। ऋषभ जिसे बैल की आवाज यानी बुल की आवाज से लिया गया है। रे, गंधर्व जिसे बकरी की आवाज से लिया गया है। मध्यम डियर या हिरन की आवाज से लिया गया है। पंचम कुक्कू यानी कोयल की आवाज से लिया गया है। धैवत जिसे धी भी कहते हैं, सारे गामा पाधा नी है ना, धा, तो ये घोड़े की आवाज से लिया गया। और निषाद यानी एलिफेंट, हाथी की आवाज से लिया गया। आपके जो सात सुर हैं, सारे गामा पाधा नी सा मिला ले तो आठ हो जाते हैं। सा रे गा मा पा धा नी, तो ये सात होते हैं। अगर आप इसके बाद भी सा मिला लेते हैं तो आठ हो जाते हैं। अंग्रेजी में मिलाया जाता है तो उसे ऑक्टेव कहते हैं। यहां पे सप्तक है। सप्तक में आपको ध्यान रखना है, सारे गामा पाधा निशा में ये दो पार्ट में ब्रेक किए गए हैं। एक होते हैं शुद्ध स्वर और एक होते हैं विकृत स्वर।
शुद्ध स्वर कौन से होते हैं और विकृत स्वर कौन से होते हैं, ये हमें समझना पड़ेगा। अगर हम बात करें शुद्ध स्वरों को, तो शुद्ध स्वरों को फिर से दो पार्ट में ब्रेक किया जाता है। एक है आपका चल स्वर और एक है आपका अचल स्वर। चल स्वर में क्या आएगा? चल स्वर में रे गा मा धा नी आते हैं। क्यों? क्योंकि ये अपनी जगह के हिसाब से गाने में जहां पर आएंगे, गीत में जहां पर आएंगे, वहां गायन के हिसाब से थोड़ा बहुत इनकी सुर को ऊपर नीचे किया जा सकता है। रे रे रे, मतलब अलग अलग तरीके से इनको गाया जा सकता है। इनके टेम्पो में चेंज किया जा सकता है, इनकी चीजों में चेंज किया जा सकता है, इनकी लय में चेंज किया जा सकता है। तो इन्हें क्या कहा जाता है? चल स्वर, मतलब ये चलते रहते हैं। अचल स्वर ये कहीं पर भी आएंगे, आपको इनका उच्चारण उसी तरीके से करना है। सा और पा, सारे गामा पाधा नीसा में सा और पा जो है ये अचल स्वर है। रे गा मा धा नी जो है ये आपके चल स्वर है। ठीक है, आ गया समझ में? बात समझ में आई? शेयर करते रहना भाई वीडियो को थोड़ा बहुत। अब रे, अब पूछा जाए एग्जाम में कि भाई चल स्वर कौन से हैं, तो रे गा मा धा नी। अचल स्वर कौन से हैं? सा और पा। ठीक है, तो ये शुद्ध स्वर हो गए। शुद्ध स्वर कितने हैं? एक दो तीन चार पांच छह सात, सात आपके पास शुद्ध स्वर है। ये कैसे स्वर है? शुद्ध स्वर। बात करेंगे विकृत स्वर की। विकृत स्वर जो होते हैं ये भी दो तरह के होते हैं, एक होते हैं कोमल और एक होते हैं तीव्र। सा और पा को हटा दें तो रे गा धा और नी, ये जो है जब अपने टेम्पो से नीचे गाए जाते हैं, मतलब इनका जो स्थान है उससे नीचे गाए जाते हैं, रे धीमे से गाए गए, ग ध नी, ये कोमल शब्दों में गाए जा सकते हैं, इन्हें कहा जाता है कोमल विकृत स्वर। जबकि जो आपका मध्यम है यानी मां है, उसे तीव्र में गाया जाता है। किसमें गाया जाता है? तीव्र में। तो जब इसे तीव्र में गाया जाएगा तो ये विकृत हो जाता है, मां का स्वाद बदल जाता है, मां हो जाता है, तो इसे विकृत कहते हैं। इस तरीके से देखें तो पांच, एक दो तीन चार पांच, पांच आपके पास विकृत स्वर है। तो शुद्ध स्वर सप्तक में आपके कुल स्वरों की संख्या कितनी होती है? बारह होती है। कुल स्वरों की संख्या कितनी होती है? बारह होती है। नोट करते रहना, कुल स्वरों की संख्या कितनी होती है? बारह। ठीक है, ठीक है, आपने सीखा होगा जो भी है वो बात, मैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ डेटा दिखा रहा हूं। पेपर में एग्जाम में प्रश्न पूछा गया कि शुद्ध स्वर सप्तक जिसे हिंदुस्तानी म्यूजिक ने अपनाया है उसमें कुल स्वरों की संख्या कितनी होती है? तो उसमें कुल स्वरों की संख्या होती है बारह। बारह में से सात जो हैं ये अपनी जगह पे इनका टेम्पो ऊपर नीचे नहीं करेंगे आप, इनको धीमे या तेज आवाज में नहीं गाएंगे, जिस आवाज में गाना उसी में गाएंगे, तो ये शुद्ध स्वर को कहलाएंगे, मतलब जो इनका उच्चारण है उचित उच्चारण के साथ आप इन्हें गाएंगे। लेकिन जब आप इनके उच्चारण में थोड़ा सा धीमापन करेंगे तो कोमल स्वर बनेंगे।
और एक हो जिसको आपको तीव्र अगर गाएंगे तो उसमें मां बनेगा। तो मां को ही तीव्र गाया जा सकता है, बाकी को तीव्र गा, गाने को तो गा सकते हो लेकिन फिर उसे अच्छा संगीत नहीं माना जाएगा, उसे रेड़ते हुए संगीत माना जाएगा। तो यहां पर मैंने आपको अभी क्या समझाने की कोशिश की, शुद्ध स्वर सप्तक, शुद्ध स्वर और विकृत स्वर, दो पार्ट में ब्रेक होते हैं स्वर, और ये पूरा का पूरा बाईस श्रुतियों से मिलकर बनते हैं। कितनी श्रुति? बाईस श्रुति। श्रुति क्या है? स्वर का सबसे छोटा पार्ट श्रुति कहलाता है, है ना। ए शार्प, एफ शार्प ऐसे अंग्रेजी में चलता है, हिंदी में इसी तरीके से चलता है, जिसमें से सा और पा जो है ये अचल स्वर हैं, ये कभी भी नहीं बदलेंगे। बाकी की श्रुतियां हैं जैसे रा, रा का आप नीचे ले आए फिर बड़ा कर दिया, तो ये जो नीचे वाला है ये कोमल है, ये आपका एक्चुअल है, ये कोमल है, ये तीव्र है, ये कोमल है, ये कोमल है, ये विकृत स्वर है। मेरी बात आपको समझ में आ गई? तो अगर पूछा जाए कि आपके हिंदुस्तानी संगीत में श्रुतियों की संख्या कितनी है तो बाईस। ये नाट्य शास्त्र में बताई गई है कि बाईस श्रुतियां होती हैं। बाईस श्रुतियों के अलावा विकृत स्वर कितने होते हैं? पांच। शुद्ध स्वर कितने होते हैं? सात। टोटल स्वरों की संख्या कितनी हो जाती है? बारह। टोटल स्वरों की संख्या कितनी हो जाती है? बारह, जिसमें से सा और पा का जो है वो अचल स्वर है, बाकी सभी क्या है? चल स्वर है। क्लियर हो गया मामला, एकदम क्लियर है, कोई चीज कोई परेशानी नहीं। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं हिंदुस्तानी म्यूजिक के बारे में। हिंदुस्तानी म्यूजिक में अगर हम बात करें तो कुल दस तरह की गायकी देखी जाती है। कितने तरह की गायकी देखी जाती है? दस तरह की गायकी। और जितने भी संगीतकार हुए हैं वो लगभग सभी तानसेन के वंशज हैं। तानसेन जो है वो हिंदू थे, बाद में उन्होंने इस्लाम धर्म कबूल कर लिया था, दीन इलाही धर्म कबूल किया था तानसेन ने और अकबर ने। तो तानसेन जो है ग्वालियर के रहने वाले थे, राजा रामचंद्र के यहाँ थे। अकबर ने कहा कि भाई तानसेन को हमारे पास भेज दो, राजा रामचंद्र ने कहा कि जाओ जी, जा सिमरन जी ले अपनी जिंदगी। तो तानसेन जो है फिर वो बाद में आपके अकबर के पास दिल्ली में आ गए थे। तो इसमें दस प्रमुख गायन शैली हैं, जिसमें से सबसे पहली है ध्रुपद, ख्याल, टप्पा, चातुरंग, तराना, सरगम, ठुमरी, राग सागर, होरी और धमार, जिनसे ये प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो ध्रुपद से पूछे जाते हैं। पुराने जमाने में अगर कोई गायन शैली थी वो ध्रुपद थी। तो हम लोग जो शुरुआत करेंगे वो किससे शुरू करेंगे? ध्रुपद से शुरू करेंगे। ध्रुपद को ध्रुपद इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसमें सब चीज फिक्स है। अगर आपको आलाप गाना है तो वो भी फिक्स है, अगर आपको अंतरा गाना है तो वो भी फिक्स है, अगर आपको स्थायी गाना है तो वो भी फिक्स है। और ये सबसे कठिन गायनों में से एक है, इसीलिए इसकी जो प्रचलितता है वो धीरे धीरे कम होती गई। आविष्कार तो हुआ गायन में ध्रुपद का, लेकिन धीरे धीरे इसकी क्या हो गई, प्रचलन कम होता गया, क्योंकि ये कठिन था। कठिन मतलब इसमें हर चीज फिक्स होती है।
अगर आपको कोई राग गाना है तो उसकी, उसका आलाप फिक्स होगा, उसका बोल तान फिक्स होगा, उसके बोल बंट एकदम फिक्स होंगे, गमक एकदम फिक्स होगा, सारे के सारे जो भी आपके क्राइटेरिया है वो पूरा फिक्स होगा। तो सबसे कठिन और सबसे पुराना गायन कौन सा हो गया? ध्रुपद। इसको अकबर के जमाने से माना जाता है। तो हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के सबसे पुराने और भव्य रूपों में से एक नाट्य शास्त्र में भी इसका उल्लेख आपको देखने को मिलता है, यानी ये नाट्य शास्त्र के जमाने से है। बादशाह अकबर के जमाने पर ये अपने पराकाष्ठा पर पहुंचा, जिन्होंने बाबा गोपाल दास, स्वामी हरिदास और तानसेन जैसे संगीत के उस्तादों को नियुक्त और संरक्षण किया और मुगल दार में दरबार में नवरत्न और नौ रत्नों में से एक माना जाता है। तो अगर ये प्रश्न कहीं बने कि सबसे पहले ध्रुपद का गायन कौन करता था या सबसे बढ़िया जो ध्रुपद गायन होता था उस जमाने में कौन, तो अकबर के जमाने में स्वामी हरिदास का नाम आपको याद रखना है। यह भी कह सकते हैं कि ध्रुपद के संस्थापक, ध्रुपद गायन शैली के संस्थापक कौन थे? गोपाल दास और स्वामी हरिदास। इन्होंने ही एक तरह से ध्रुपद गायन शुरू किया था। ध्रुपद को इसलिए ध्रुव कहा जा रहा है, मैंने पहले ही बताया, क्योंकि इसमें सारी चीजें फिक्स होती हैं। ध्रुव का मतलब होता है स्थिर रहना, एक जगह पर टिका रहना, इसीलिए इसको ध्रुपद कहा जाता है। इसमें कोई भी चेंज नहीं होता, जो राग में गाया जाएगा उसी राग में गाया जाएगा, जितने ताल लगाने उतने ही ताल लगेंगे, तो मतलब ये फिक्स था। ये आपको थोड़ा सा दिमाग में रखना है। स्वामी हरिदास का नाम आपने सुना होगा, तानसेन के गुरु थे। स्वामी हरिदास जो है वो ब्रज भाषा में अपने ध्रुपद पदों की रचना करते थे। उनके केंद्र में भगवान कृष्ण हुआ करते थे, इसलिए जितने भी ध्रुपद पदों की रचना की गई है उनमें सभी में लगभग भगवान कृष्ण को केंद्र में रखा गया है। स्वामी हरिदास का आज भी जो मकबरा है या जिसे आप समाधि स्थल कहें, वो निधिवन मथुरा में बना हुआ है, है ना, वृंदावन में, निधिवन वृंदावन में है, तो वृंदावन में आपको वहां पर देखने को मिल जाएगा। तो इस स्लाइड में हमने क्या सीखा कि सबसे पुराना गायन शैली कौन सा है? ध्रुपद, जिसमें स्वामी हरिदास, स्वामी गोपाल दास और तानसेन, ये तीन प्रमुख लोग संस्थापक के तौर पर नजर आते हैं। तानसेन ने आगे आके ध्रुपद को काफी इंप्रोवाइज किया, कई बहुत सारे रागों का आगे लेकर के आए। रागों का जो बनना होता है या रागों जिससे बनाए जाते हैं वो स्वरों से बनाए जाते हैं, सारे गामा पाधा निशा से। आगे चलते हैं, इस स्लाइड में इतना ही। अकबर के दौरान में ध्रुपद के गायन के चार चरण होते हैं। डायरेक्ट क्वेश्चन आता है कि ध्रुपद के गायन के कितने चरण होते हैं। देखिए, ध्रुपद का जो शुरुआत होता है वो आलाप से होता है। ध्रुपद के जो आलाप होते हैं वो आकार भी हो सकते हैं और बोल आलाप भी हो सकते हैं। आलाप का मतलब, आकार का मतलब आ, इसमें आ का ही इस्तेमाल हो रहा है, तो ये आलाप है आकार वाला। भावरे भावरे भावरे, यहाँ एक शब्द का इस्तेमाल हो रहा है और ये शब्द अगर गाने में आया है, गाने के बोल में है, तो इसे हम लोग कहते हैं बोल आलाप। तो इस तरह दो तरह के आलाप होते हैं। तो जो ध्रुपद में आलाप होता था वो सिंपल आकार का आलाप होता था, उसमें गाने के बोल के आलाप का इस्तेमाल नहीं होता था। ध्रुपद के चार पार्ट होते हैं, एक होता है स्थायी, एक होता है अंतरा, एक होता है संचारी और एक होता है अभोग। अभोग को उपसंहार मान सकते हैं, खत्म करते हैं इसको वहां से। और स्थायी आलाप का जैसे ही खत्म होता है फिर एक स्थायी भाव में चलता है, फिर अंतरा उसको जोड़ते हुए जो भी गाने का मुख्य भाग है वो आता है, फिर संचारी मतलब उसको प्रॉपर चलने के लिए रखा जाता है, और अभोग। इतना डिटेल में आपसे नहीं पूछेगा, लेकिन फिर भी आप याद रखें कि ध्रुपद को गाने के कितने चरण होते हैं, चार। कौन कौन से? स्थायी, अंतरा, संचारी और अभोग। ध्रुपद को गाने के कितने चरण होते हैं? चार, स्थायी, अंतरा, संचारी और अभोग। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, ध्रुपद में कितने घराने हैं? ध्रुपद के घराने जो हैं वो बोलियों के आधार पर बांटे गए हैं। सबसे पहले आता है डागरी घराना। ये डागर परिवार ही इसमें मिलेगा, इनके सबके नाम के आगे आपको ऑलमोस्ट डागर मिलेगा। फहीदुद्दीन डागर, जमीलुद्दीन डागर, डागर आगे आपको मिलेगा, डागर, डागर शब्द का इस्तेमाल मिलेगा। ये डागर वाणी में गाते हैं और आलाप पर बहुत जोर देते हैं। तो ये प्रश्न यहां से डायरेक्ट ऐसे बनेगा कि डागर वाणी या डागर घराने की विशेषता क्या है? आलाप पर बहुत जोर देंगे और डागर वाणी में गाएंगे। ठीक है, ध्रुपद की चार वाणियां हैं, डागर, खंडाहर, खंडर, गौहर, है ना, और नौहर। डागर, खंडर, गौहर और नौहर। डागरी घराना जो है वो क्या करता है, डागर वाणी में गाता है और आलाप पर बहुत जोर देता है, यानी आलाप पर इतना ताकत लगाएंगे, चिल्ला चिल्ला के इतना आलाप गाएंगे, गले की नसें एकदम सुझा देंगे डागर वाले। और अक्सर ये लोग आपको जोड़ियों में गाते मिलेंगे, जोड़ियों में गाते क्योंकि आलाप बहुत लंबे लंबे लेते हैं, तो एक आलाप शुरू करता है तो दूसरा भी आलाप शुरू करता है फिर। तो आलाप पे जोर कौन देता है? डागर घराना। अभी नाम भी बताऊंगा मैं इनके। दरभंगा घराना, बिहार के दरभंगा और बेतिया, बेतिया को डुमराव घराना भी कहा जाता है। दो घराने आते हैं, दरभंगा बिहार से और बेतिया, यानी ध्रुपद जो है वो आपका बिहार में डेवलप हुआ और वृंदावन तक खिंच के आया। खंडार वाणी और गौहर वाणी में गाते हैं, राग आलाप पर जोर देते हैं, साथ ही साथ काम चलाऊ आलाप के ऊपर गीतों की रचना कर देते हैं। मतलब कि ये ऐसा नहीं कि बहुत ज्यादा आलाप गाएं, काम चलाऊ आलाप करके गीत शुरू कर देंगे। बेतिया घराना ये कुछ अनूठी तकनीक के साथ नौहर और खंडार वाणियों में गाते हैं, जो केवल परिवार के भीतर ही प्रशिक्षित लोग जानते हैं। इनका करने का तरीका एकदम ही अलग है, बेतिया घराना। चौथा है तलवंडी घराना, ये पाकिस्तान से संबंधित है, खंडार वाणी में गाते हैं, चूंकि परिवार पाकिस्तान में स्थित है इसलिए अब इसको क्या कर दिया गया है, भारतीय समुदाय से बाहर कर दिया गया है। किससे बाहर कर दिया गया? भारतीय समुदाय से। ठीक है, तो मैंने क्या बताया, ध्रुपद के कितने घराने हैं? चार, डागरी घराने, दरभंगा घराना, बेतिया घराना और तलवंडी घराना।
जिसमें से तीन घराने आपको पढ़ने हैं। एक है डागरी घराना, एक है दरभंगा घराना और एक है बेतिया घराना। डागरी घराना डागर वाणी में गाता है, आलाप पे बहुत जोर देता है, जोर देता है। दरभंगा घराना खंडर और गौहर वाणी में गाता है, आलाप पर इतना जोर नहीं देते हैं। जबकि बेतिया घराना या डुमराव घराना, ये जो है ये नौर खंडार वाणी में गाते हैं और ऐसी शैलियों का प्रयोग करते हैं कि केवल अपने घर वालों को ही प्रशिक्षित करते हैं। घराने भी दो तरह के होते हैं। घराने का मतलब एक पर्टिकुलर म्यूजिक किसी ने सीखा, उसने अपने बच्चे को सिखाया, फिर पीढ़ी दर पीढ़ी वो सब लोग म्यूजिक सीखते चले जा रहे हैं। तो एक होता है डायरेक्ट घराना, होता है इनडायरेक्ट घराना। तो डागर घराना जो है, डागरी घराना, वो इनडायरेक्ट घराना है, मतलब इनके घर में किसी को नई संगीत में रुचि है तो उन्होंने बाहर वालों को सिखा दिया। जबकि ये डुमराव और बेतिया घराने वाले जो लोग होते हैं ये बाहर वालों को नहीं सिखाते, ये केवल अपने घर वालों को ही सिखाते चले आए हैं। ठीक है, तो तलवंडी घराना तो पाकिस्तान चला गया, उसका तो कोई मतलब ही नहीं है। सबसे पहले बात करेंगे डागर घराना। डागरी घराने के जो संस्थापक माने जाते हैं वो स्वामी हरिदास और तानसेन माने जाते हैं। नोट करते जाना अगर नोट करना हो तो। डागरी घराने के जो संस्थापक माने जाते हैं वो कौन माने जाते हैं? स्वामी हरिदास और तानसेन। थोड़ा सा बोरिंग लग रहा होगा, बोरिंग लग रहा है क्या? बोरिंग लग रहा है क्या? मजा नहीं आ रही है? शेयर करते रहो। ठीक, तो अब आप कैसे पहचानोगे कि कौन किस घराने का है? मेनली इसके जितने भी सिंगर हैं उन सबके आगे डागर लगा हुआ है, है ना, तो पहचान जाएंगे डागर घराने के, पटाख से पकड़ लेंगे। अमीनुद्दीन डागर और नासिर मोइनुद्दीन डागर। अब बाई चांस वो डागर ना लगाए तो उद्दीन उद्दीन से समझ लेना थोड़ा बहुत। ये सब किसके हैं? डागरी घराने के हैं। इन्हें सीनियर डागर ब्रदर के नाम से जाना जाता है, यानी सीनियर डागर बंधु के नाम से जाना जाता है। उसके बाद रहीम फहीमुद्दीन डागर, नासिर जहीरुद्दीन एंड नासिर फैजुद्दीन डागर, इन्हें जूनियर डागर ब्रदर के रूप में जाना जाता है। और H S Sayyuddin Dagar and the brother Zia Mohiuddin Dagar. Zia Mohiuddin Dagar ये काफी इंपॉर्टेंट है, जिया फैरुद्दीन डागर। इसके बाद जिया मोहिद्दीन जो है वो रुद्र वीणा बनाने के लिए भी जाने जाते हैं, रुद्र वीणा बजाने के लिए भी जाने जाते हैं। जबकि पिया बरुद्दीन जो है मुखर आज भी अभ्यर्थियों को प्रशिक्षित कर रहे हैं, जिसमें से जो नए निकल के आए हैं उनमें है ऋत्विक सान्याल। ऋत्विक सान्याल का संबंध किससे है? डागरी घराने से। पुष्पराज कोष्ठी, पुष्पराज कोष्ठी, वासिफुद्दीन डागर, बहाउद्दीन डागर, असीत कुमार बनर्जी, उदय भावलकर एंड गुंडेचा ब्रदर्स। ये डायरेक्ट प्रश्न SSC ने पूछा था कि गुंडेचा ब्रदर्स का संबंध किस गायन शैली से है। ये नहीं पूछा था किस घराने से है, ये पूछा गया था कि गुंडेचा ब्रदर्स का संबंध किस गायन शैली से है। तो ये किससे संबंधित है? ध्रुपद गायन शैली से। आज की डेट में कम ही लोग गाते हैं, पुराने ही लोग गाते चले आए क्योंकि कठिन होता है इसको गाना।
तो आपने कौन कौन से नाम याद किए? मुद्दीन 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 करके काफी सारे डागर हैं, तो डागर याद करिए, जिसमें से एक नाम गुंडेचा ब्रदर का जरूर याद रखिए क्योंकि ये पूछा गया है। बहाउद्दीन डागर आपको पता ही चल जाएगा। असीत कुमार बनर्जी, आसित कुमार बनर्जी जो है ये किस घराने से बिलोंग करते हैं? ये आपके बिलोंग करते हैं डागर घराने से, ठीक है। डागरी घराने से संबंध किसका है? स्वामी हरिदास और तानसेन, ठीक। तो ये मैंने क्या खत्म किया, ध्रुपद जो है वो आपका थोड़ा सा खत्म कर दिया है। ध्रुपद का पहला घराना मैंने खत्म कर दिया है और वो है डागरी घराना, ठीक। तो डागरी घराने की विशेषता क्या है? आलाप पर जोर देती है, डागर वाणी में गाती है, अक्सर नाम के पीछे डागर महसूस होगा। क्या महसूस होगा? डागर शब्द जो है वो अक्सर नाम के आगे महसूस होगा। इसके अलावा ध्यान रखें गुंडेचा ब्रदर्स का नाम जो डागर घराने से संबंधित है उनका नाम आपको याद रखना है, गुंडेचा डागर लिख लें चाहे तो। असीत कुमार बनर्जी, उदय भावलकर, ये नए सिंगर हैं जो आज की डेट में ध्रुपद में गायन कर रहे हैं। ध्रुपद का कठिन बात क्या होती है? ध्रुपद में सब कुछ फिक्स होता है, इसीलिए इसको ध्रुपद कहा जाता है, यानी कि जो हिले नहीं। अब आता है दरभंगा घराना। बिहार में जगह है दरभंगा, आपने पता हो पता होगा। तो दरभंगा घराना जो है इसकी खास बात यह है कि इसके जितने भी सिंगर हैं उसमें सबके नाम के आगे अक्सर मलिक मिलता है। क्या मिलता है? मलिक। मलिक दरभंगा घराना, ध्रुपद गायन। जैसे रामचतुर मलिक, क्या नाम है? रामचतुर मलिक। विदुर मलिक, विदुर मलिक जो है वो दरभंगा घराने को बनाने के लिए सबसे ज्यादा योगदान इन्होंने ही दिया है। अभय नारायण मलिक, स्वंडित स्वर्गीय पंडित संजय कुमार मलिक, लक्ष्मण भट्ट तैलंग और सियाराम तिवारी बीसवीं सदी में दरभंगा घराने की जानी मानी हस्तियां थीं। 1980 और 1990 के दशक के दौरान वृंदावन में रहने वाले और पढ़ाने वाले स्वर्गीय पंडित विदुर मलिक, पंडित विदुर मलिक जो हैं के कारण दरभंगा घराने के ध्रुपद का वृंदावन में एक मजबूत प्रतिनिधित्व है। महान महिला ध्रुपद कलाकारों में असगरी बाई बेगम, असगरी बाई बेगम, अलका लाहिड़ी, अशोक नंदी, मधु भट्ट तैलंग और पाकिस्तानी गायिका आलिया रशीद और इतावली यानी इटालियन की गायिका अमेलिया क्यूनी भी शामिल हैं। ये किससे हैं? दरभंगा घराने से। तो दरभंगा घराने के बारे में मैंने आपको बताया था कि खंडार वाणी और गौहर वाणी में गाते हैं, राग अलाप पर ज्यादा जोर नहीं देते हैं। दरभंगा घराने की खासियत यह है कि अक्सर इनके नामों के आगे क्या लिखा हुआ है? मलिक लिखा हुआ है। पंडित विदुर मलिक, ये नाम याद रखिएगा। वृंदावन में दरभंगा घराने का एक बहुत ही खास प्रतिनिधित्व है। बिहार से है दरभंगा, लेकिन इसका वृंदावन में खास प्रतिनिधित्व है क्योंकि ये ध्रुपद का जितना भी रचना होती है वो ब्रज भाषा में ही मोस्टली होती है। अमीर खुसरो के बाद से इसमें उर्दू के भी कुछ शब्द आ गए थे।
तो पंडित विदुर मलिक। महिला कला, कलाकारों में याद रखिएगा आलिया रशीद, असगरी बाई, अलका लाहिड़ी, अशोक नंदी, मधुभट्ट तैलंग और पाकिस्तानी गायिका आलिया रशीद और इतावली गायिका अमेलिया क्यूनी। एमिलिया क्यूनी किसकी है, किस घराने से बिलोंग करती हैं? दरभंगा घराने से बिलोंग करती हैं। किससे बिलोंग करती हैं? दरभंगा घराने से बिलोंग करती है। ठीक है, पीडीएफ आपका पेड बैच में पड़ा हुआ है। I think Darbhanga घराना क्लियर हो गया। कितने नाम याद हुए? देखिए नाम ही याद करने, यही पूछेगा, यही पूछता है कि पंडित विदुर मलिक किस घराने के हैं, एमेलिया क्यूनी किस घराने से हैं। तो एमेलिया क्यूनी किस घराने से है? दरभंगा है, इटालियन लेकिन दरभंगा घराने से। असगरी बाई बेगम ये किस घराने से है? दरभंगा घराने से, दरभंगा बिहार में। बिहार में एक और घराना था डुमराव घराना, जिसे बेतिया घराना के नाम से भी जानते हैं। डुमराव घराने का जो स्थापना थी या बेतिया घराने की जो स्थापना थी वो दुबे बंधु ने की थी। किसने की थी? दुबे बंधु। कौन थे इस घराने के संस्थापक? थे पंडित माणिक चंद दुबे एवं पंडित अनूप चंद दुबे। दोनों कलाकारों को मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा सम्मानित किया गया था। भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां के जो पिता थे वो भी डुमराव घराने से ताल्लुक रखते थे और इसी घराने के लिए शहनाई बजाते थे। देखिए होता क्या है कि जब कोई आदमी गायन करता है तो उसके साथ साथ बजाने वाले भी होते हैं। कोई तबला बजा रहा होता है, कोई सारंगी बजा रहा होता है, कोई शहनाई बजा रहा होता है और कभी-कभी डांस वाले भी होते हैं। तो ऐसा हो सकता है कि डांस वाले हों, बजाने वाले हों और गाने वाले वो एक ही घराने से ताल्लुक रखते हों। तो ये जो बिस्मिल्लाह खां, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां जो शहनाई वादन के लिए जाने जाते हैं, उनके पिताजी जो थे वो भी बहुत बड़े शहनाई वादक थे और डुमराव घराने के लिए ही शहनाई बजाते थे। इनके जो ध्रुपद पद होते थे उन्हीं पे बजाते थे। तो ये लोग किस किस वाणी में गाया गाना गाते थे? नौहर वाणी में गाना गाते थे। इनका नौहर वाणी है, इनका जो बोलने का तरीका है वो थोड़ा सा बदल जाता है, नौहर वाणी में करते हैं। तो माणिक चंद दुबे और अनूप चंद दुबे, क्या नाम है? अभी आपके आगे और मजा आएगा। माणिक चंद दुबे और अनूप चंद, हम फिल्मी कलाकारों की बात करेंगे तो आपको बहुत ज्यादा मजा आएगा, जो क्योंकि आज की डेट में जो बॉलीवुड सिंगिंग है वो ध्रुपद से रिलेट नहीं करती है, वो ख्याल से रिलेट करती है, ठुमरी से रिलेट करती है, सूफी म्यूजिक से रिलेट। तो जब वो आएगा तो आपको और ज्यादा मजा आएगा, क्योंकि कुछ गाने आपने ऐसे सुने होंगे जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो माणिक चंद दुबे और अनूप चंद दुबे नहीं याद रहता तो दुबे जी का नाम याद रखिएगा। दुबे जी ने क्या किया था? डुमराव घराने की स्थापना की थी। इसके अलावा इसमें बक्सर के डुमराव घराने के प्रसिद्ध गायकों में पंडित डुमराव घराने के प्रतिनिधि जो है वो रामजी मिश्रा हैं, पंडित कमोद मिश्रा हैं और ये डुमराव घराने के प्रतिनिधि भी हैं। ठीक है, तो अगर मैं इसे आप लोग अलग तरीके से मत लीजिएगा तो देखेंगे कि इसमें सारे के सारे ब्राह्मण ही मैक्सिमम आपको मिलेंगे। और मैंने जैसे कि बताया कि ये ये जो डुमराव घराना था, बेतिया घराना था, ये क्या करता था, अपने ही लोगों को प्रमोट करते थे।
मतलब जो इनके खानदान या पारिवारिक लोग होते थे उन्हीं को ये लोग आगे इंक्रीज करते थे। तो इसमें मोस्टली जो आपको मिलेंगे वो सारे के सारे ब्राह्मण मिलेंगे, यानी कि पंडित मिलेंगे, मिश्रा, और क्योंकि यूपी से बिलोंग करता है पूरा का पूरा मामला, तो मिश्रा, तिवारी, दुबे, ये सब आपको यहाँ के इसके अंदर मिलेंगे। इसको अदरवाइज मत लीजिएगा, मैंने ऐसा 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 भी नहीं है कि कोई मिश्रा है तो वो डुमराव घराने का ही होगा। मोस्टली एक याद करने के लिए इस पॉइंट को आप यूज कर सकते हो, है ना। चलो ठीक, आगे बढ़ते हैं। हाँ, बिस्मिल्लाह खां जो है उनको चारों पुरस्कार मिले हैं, भारत रत्न, पद्मश्री, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, उनको सब मिले हुए हैं बिस्मिल्लाह खां को, ठीक है। तो माणिक चंद दुबे और पंडित अनूप चंद दुबे दोनों कलाकारों को मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा सम्मानित किया गया था। ये हमने खत्म किया ध्रुपद। अब ध्रुपद से जुड़े हुए कुछ प्रश्न आपसे पूछे जाएंगे दो मिनट में, आपको उसको उत्तर देने, कितना शांति से आपने सुना है फिर बताएंगे। ये बताइए कि ध्रुपद गायन की स्थापना किसके द्वारा मानी जाती है? अभी मैंने पढ़ाया, ध्रुपद गायन कौन लेकर के आया था, किसके द्वारा माना जाता है कि ध्रुपद गायन की शुरुआत हुई थी? बताइए, सोच के बताइए सभी लोग, दोनों तरफ। हाँ जी, बेतिया और डुमराव सेम है, बेतिया घराना और डुमराव घराना जो है वो ऑलमोस्ट सेम है। स्वामी हरिदास ही माने जाते हैं तानसेन। तो अब ये पूछा जाए कि डागर घराने की स्थापना किसने की थी, तो आप स्वामी हरिदास और तानसेन दोनों का नाम लेंगे, ठीक है। ध्रुपद गायन किस राजा के शासनकाल में टॉप पर पहुंचा था? ध्रुपद गायन किस राजा के शासनकाल में टॉप पर पहुंचा था? अकबर के, है ना। तानसेन जो है वो ध्रुपद को आगे लेकर के आए थे। वैसे सबसे ओल्डेस्ट शैली जो है गायन की वो कौन सी है? ध्रुपद की। ध्रुपद के कितने घराने हैं? ध्रुपद के कितने घराने हैं? चार। कौन से? डागर, बेतिया या डुमराव, दरभंगा घराना और तलवंडी घराना। पाकिस्तान से कौन सा रिलेटेड है? तलवंडी घराना, तो उसको छोड़ देंगे। दुबे जी लोगों ने, अच्छा ये तो यहीं पर हो गया ना। माणिक चंद दुबे और अनूप चंद दुबे ने किस घराने की स्थापना की थी? किस घराने की स्थापना की थी? माणिक चंद दुबे और अनूप चंद दुबे ने किस घराने की स्थापना की थी? डुमराव घराने की, ठीक है। फहीदून फहीउद्दीन डागर ये किस घराने से बिलोंग करते हैं? पता चल गया, डागर घराने से। आशीष असीत कुमार बनर्जी किस घराने से बिलोंग करते हैं? असित कुमार बनर्जी, असित कुमार बनर्जी किस घराने से बिलोंग करते हैं? तो डागर घराने से। असित कुमार बनर्जी डागर घराने से बिलोंग करते हैं। असगरी बेगम, असगरी बेगम ये किस घराने से बिलोंग करती हैं? दरभंगे घराने से, है ना। एमिलिया क्वीनी ये किस घराने से बिलोंग करती हैं? दरभंगा घराने से। पंडित विदुर मलिक को किस घराने का संस्थापक माना जाता है? पंडित विदुर मलिक को किस घराने का संस्थापक माना जाता है? बताइए, बताते जाओ। पंडित विदुर मलिक को किस घराने का संस्थापक माना जाता है? दरभंगा घराने का। पंडित विदुर मलिक को किस घराने का संस्थापक माना जाता है? दरभंगा घराने का, ठीक है। मलिक वाले जो भी हैं वो सारे के सारे दरभंगा घराने से हैं। दुबे या ब्राह्मण जो भी हैं वो डुमराव घराने से हैं या बेतिया घराने से हैं, और जितने भी डागर हैं, फहीदुन, महुद्दीन जो भी हैं वो सारे के सारे किससे हैं? डागर घराने से, ठीक है। I think clear हो गया। चलो अब करेंगे आगे, अब बात करेंगे ख्याल की, दूसरा गायन विधा। देखिए क्योंकि काफी स्ट्रिक्ट होता था दुबन ध्रुपद, तो कुछ लोगों ने क्या किया, उसके अंदर थोड़े थोड़े इंप्रोवाइजेशन करना शुरू किए, ताल और लय में परिवर्तन करना शुरू किया, बहुत स्ट्रिक्ट नहीं किया, फिर भी देखा गया काफी अच्छा बन रहा है। और इसका श्रेय किसको जाता है? अमीर खुसरो को। अमीर खुसरो ने क्या किया कि ख्याल गायकी का प्रतिपादक था, यानी कि ख्याल गायकी की शुरुआत किसने की थी? प्रतिपादक। ख्याल जैसे कि एक पारसी शब्द है, है ना, इसका मतलब होता है इमेजिनेशन। आजकल जो भी आपके फिल्मी गाने होते हैं वो सब इमेजिनेशन पर आधारित होते हैं। तो हम ये कह सकते हैं कि ध्रुपद में हमने इंप्रोवाइज किया तो ख्याल निकला, और ख्याल ही आज की डेट में सब जगह प्रचलित है, यानी कि जो भी गायकी हो रही है वो मेन रूप में किसमें हो रही है? ख्याल में ही हो रही है। तो ख्याल का जो प्रतिपादक था वो कौन था? अमीर खुसरो था, ठीक है। और इसके जो मेन घराने हैं वो हैं ग्वालियर, किराना, पटियाला, आगरा एंड भिंडी बाजार घराना। इसी से मोस्टली प्रश्न आपके SSC में आते हैं, मतलब अगर आपने ख्याल घराना कंप्लीट कर लिया तो 80% आपका काम हो गया। तो ख्याल घराना जो है ये आपका छोटे छोटे सॉन्ग होते थे इसमें ना, मेन इसमें काम क्या होता था कि राजाओं की स्तुति करो, ऋतुओं का वर्णन करो, भगवान कृष्ण की शरारतें होती हैं, छोटा छोटा इसको गाया जाता है। मतलब इसमें बहुत लंबे लंबे गायन, जैसे ध्रुपद जो होते हैं बड़े लंबे लंबे गायन होते हैं, एक एक दो दो घंटे के गायन होते हैं उसमें। ख्याल में इतने गायन नहीं होते। ख्याल में क्या होता है, छोटे छोटे गायन होते हैं, और इसे बंदिश भी कहा जाता है। बंदिश इसलिए क्योंकि इसमें कुछ चीजें फिक्स होती हैं। क्या इसको फिक्स कर दिया जाता है कि इसी तरीके से आप गाएंगे। ख्याल गायन की अगर हम बात करें तो दो तरह के ख्याल गायन होते हैं। एक में आपको शब्दों का काफी कम प्रयोग किया जाता है, तानों का प्रयोग ज्यादा किया जाता है, आलाप का प्रयोग ज्यादा करते हैं, और एक में आपका आलाप का प्रयोग कम करते हैं और शब्दों का प्रयोग ज्यादा होता है। तो लघु गीतों का इसमें प्रदर्शन होता है और ये काम चलाऊ अवस्था के आधार पर चल जाता है। मतलब ये मेन सिंगिंग नहीं है, अगर हम देखें तो ये मेन सिंगिंग नहीं है।
ये जिसको कम गाना गाना आता है, जिसको नहीं ध्रुपद गाना है, वो ख्याल गा लेता है। तो आज की डेट में ये काफी प्रचलित हुई क्योंकि इसको सीखना गाना काफी आसान था। इसमें प्रमुख घराने कौन कौन से हैं? ग्वालियर किराना, पटियाला, आगरा और भिंडी बाजार घराना। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि इन सभी में ख्याल गायकी का सबसे पुराना घराना कौन सा है? तो ख्याल गायकी का सबसे पुराना जो घराना है वो ग्वालियर घराना है। राजा मान सिंह तोमर ने ग्वालियर स्कूल की स्थापना की थी, ग्वालियर स्कूल ऑफ म्यूजिक, वहीं से ग्वालियर घराना निकला और ग्वालियर घराने से ही तानसेन जो है वो सीख कर निकले थे, है ना। ये ख्याल गायकी का सबसे पुराना गाना है, पुराना घराना है। सबसे पुराना घराना कौन सा है? ग्वालियर घराना। और तानसेन जो है वो इसी घराने से निकलते थे। ग्वालियर घराने की बात करें तो ध्रुपद संगीत शैली के जनक राजा मान सिंह तोमर ने ग्वालियर संगीत विद्यालय की स्थापना की, जहां ग्वालियर घराने की नींव पड़ी। इन्होंने कई सारे विद्वान संगीतकार के साथ जिनके दरबार को सुपोषित किया। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट विशेषता होती है ये गमक पर अधिक आधारित होती है। गमक पर मतलब एक जगह से दूसरी जगह तुरंत मूव कर जाना, कोई भी सुर चल रहा है एक सुर से दूसरे सुर पर मूव करना, ये इनकी खास विशेषता होती है ग्वालियर घराने की, ठीक है। बोलबंद का इस्तेमाल करना, तान का उपयोग करना और सरगम का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करना। मतलब जहां कहीं भी जरूरत हो वहां पे ये सरगम कहीं पर, जैसे आपने देखो कभी कभी कोई सिंगर सारे गामा बीच में डाल देते हैं, तो ये किसी भी तरह के गायन में सारे गामा पा नहीं डालेंगे। अगर इनको गाना भी है सारे गामा पा धा नी सा, तो ये ऐसे कहेंगे आ आ आ आ आ, ये जगह आ के इस्तेमाल कर लेंगे, ये सरगम का इस्तेमाल नहीं करेंगे। ग्वालियर घराने की बात करें, ठीक है, तो राजा मान सिंह तोमर को ग्वालियर घराने का संस्थापक माना जाता है। इसके अलावा उस्ताद नाथन पीर बख्श, उस्ताद नाथन पीर बख्श, हासू अद्दू नत्थू खान, ये तीन आदमी हैं, हासू हद्दू नत्थू खान, इनको ग्वालियर घराने का आविष्कारक माना जाता है। मतलब मानसिंह तोमर ने स्कूल की स्थापना कर दी। ग्वालियर घराने जिसका पीढ़ी दर पीढ़ी, मानसिंह के परिवार वाले गायनी में नहीं, गायकी में नहीं आए थे। राजा मानसिंह ग्वालियर का था, उसके परिवार वाले नहीं आए थे, तो इस किसके परिवार वाले आए हैं? इनके नाथन पीर बख्श, इनकी फोटो नहीं मिली मुझे। हासू हद्दू नत्थू खान, हासू अद्दू नत्थू खान जो है ये ग्वालियर घराने को लेकर के आए। ये किसको लेकर के आए? ग्वालियर घराने को लेकर के आए, ठीक है। ये किसको लेकर के आए? ग्वालियर घराने को लेकर के आए। कौन लेकर के आया? नाथन पीर बख्श। कैसे इसको याद रखा जाए? नाथन पीर बख्श ग्वालियर घराने का हासू अद्दू नत्थू, हसू अद्दू नत्थू, हसू अद्दू नत्थू, तो ये ग्वालियर घराने के संस्थापक थे। इसके बाद जो पहली पीढ़ी आई उसमें रहमत खान, उस्ताद रहमत खान, इनको देखो लग भी रहे हैं ग्वालियर के हैं ये। तस्वीर गौर से देखेंगे तो याद हो जाएगा। मेरा काम है आपको इनसे परिचय कराना, ताकि जब आप दोबारा इसे पढ़ें तो आपको जरूर ये याद हो जाए। ये है उस्ताद रहमत खान। इनको लग रहा है जैसे बहुत तेज कंटाप मारा है किसी ने। आंखें देख रहे हो इनकी, माफी चाहूंगा, बस मैं मजाक के लिए कर रहा हूं, किसी के बेइज्जत करने का मेरा मन नहीं है। पंडित शंकर राव पंडित, पंडित शंकर राव और उस्ताद निसार हुसैन खान। ये प्रश्न SSC ने पूछा था कि उस्ताद निसार हुसैन खान उस्ताद निसार हुसैन खान किस घराने से संबंधित है? तो ग्वालियर घराने से इनका संबंध है। ग्वालियर घराने से कितने संबंध हमने पढ़े? एक हमने पढ़ा नाथन पीर बख्श, एक हमने पढ़ा हासू हद्दू नत्थू खान, एक हमने पढ़ा रहमत खान, एक हमने पढ़ा पंडित शंकर राव, एक हमने पढ़ा उस्ताद नास निसार हुसैन खान। उस्ताद निसार हुसैन खान का संबंध कहां से है? इनका संबंध है आपका ग्वालियर घराने से। ग्वालियर घराने में जो सबसे फेमस आदमी हुआ वो था विष्णु दिगंबर पालुस्कर। ये पालुस्कर एक जगह है, वहां से आए थे, इसीलिए इनका नाम पालुस्कर पड़ा। वैसे ये गडगिल थे, गडगिल, गडगिल जाति होती है ना, गडगिल सुना होगा ना, गडगिल आगे लगा होता है। तो विष्णु दिगंबर पालुस्कर, रघुपति राघव राजा राम, जो पहली बार रघुपति राजा और राजा रघुपति राघव राजा राम का जो पहली बार संबोधन किया गया था, पहली बार जो उस लिरिक में गाया गया था, जिस टोन में गाया गया था, वो किसने गाया था? वो आपका गाया था पालुस्कर जी ने। क्या नाम है इनका? विष्णु दिगंबर पालुस्कर। इनका जन्म एक हिंदुस्तानी संगीतकार थे, उन्होंने भजन रघुपति राघव राजा राम के मूल संस्करण को गाया और 5 मई 1901 को गंधर्व महाविद्यालय की स्थापना की। इन्हें भारत के राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम की व्यवस्था करने का भी श्रेय दिया जाता है। वंदे मातरम की व्यवस्था मतलब उसको अरेंज किया था, उसका स्कोर अरेंज किया था, मतलब उसका म्यूजिक स्कोर होता है उसको प्रॉपर अरेंज किया था कि इतने बीट लगने चाहिए, इतना ये लगना चाहिए, वो वहां पे। दूसरा ओंकारनाथ ठाकुर, पंडित ओंकारनाथ ठाकुर, ग्वालियर घराना, एक भारतीय शिक्षक संगीतकार थे। इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी संगीतांजलि। क्या लिखी थी? संगीतांजलि। ये विष्णु दिगंबर पालुस्कर के शिष्य थे। ये दो नाम जो है ये ग्वालियर घराने के सबसे बड़े नाम है, जिनकी वजह से ग्वालियर घराना जो आज है जाना जाता है। यानी इस सदी में ग्वालियर घराने को लेकर के आने वाले कौन थे? वो थे विष्णु दिगंबर पालुस्कर और उनके शिष्य पंडित ओमकारनाथ ठाकुर। पंडित ओमकारनाथ ठाकुर ने कौन सी किताब लिखी थी? संगीतांजलि नाम की एक किताब इन्होंने लिखी थी। आगे की बात करें और भी इसमें है, इसमें राजा भैया पूंछ वाले, पूंछ एक जगह थी, राजा भैया पूंछ वाले, सुनंदा पटनायक, नाम आपने जरूर सुना होगा, मशहूर संगीतज्ञ सुनंदा पटनायक। इसके अलावा मालिनी राजुरकर, डीवी पालुस्कर। तो पालुस्कर आप यहां पे पढ़ेंगे, वहां वहां आपको थोड़ा थोड़ा एक अंदाजा जरूर लग जाएगा कि हाँ ये ग्वालियर घराने वाले हैं। प्रणब मुखर्जी जो है वो संगीत नाटक एकेडमी अवार्ड दे रहे हैं मिस वीणा सहस्त्रबुद्धे को। अभी हम आगे पढ़ेंगे कि मिसेज वीणा सहस्त्रबुद्धे, वीणा सहस्त्रबुद्धे का संबंध जो है वो किससे है? वो आपका ग्वालियर घराने से है। सुनंदा पटनायक, तस्वीरों को थोड़ा सा देखिए, रिलैक्स होकर देखिए तो याद जरूर रहेगा। डीवी पालुस्कर ग्वालियर घराना, राजा भैया पूंछ वाले, अब राजा भैया एक प्रतापगढ़ में ही है, उनकी बात नहीं, ये पूंछ वाले राजा भैया हैं। तो ये किससे संबंधित है? ग्वालियर घराने से, ख्याल गायकी से संबंधित है। सुनंदा पटनायक, इनका संबंध किससे है? ग्वालियर घराने से है। इसके अलावा वीणा सहस्त्रबुद्धे का संबंध किससे है? ग्वालियर घराने से। मालिनी राजुरकर ग्वालियर घराने से संबंध रखती है, ठीक है।
आई बात समझ में? कमेंट नहीं कर रहे हो, बड़ा शांत शांत देख रहे हो, बहुत अच्छी बात है। अब बात करेंगे किराना घराना। हमने कौन से कौन से घराने देखे अभी? अभी हमने ग्वालियर घराना देखा, अब हम दूसरे नंबर पे देखेंगे किराना gharana, one of the most famous gharana. Kirana जो है ये उत्तर प्रदेश में एक जगह है शामली, शामली में एक जगह है किराना, वहां से ये घराना निकल कर आता है और काफी ऊंचाई तक जाता है किराना घराना, काफी बड़ा घराना भी है ये। तो किराना को अक्सर हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत का ध्वजवाहक माना जाता है, यानी कि मोस्टली सिंगर जो है वो आपको किराना घराना के मिलेंगे। मैं ये भी कह सकता हूं कि अगर आपको किसी का घराना नहीं समझ में आ रहा है और उसमें किराना ऑप्शन में है तो आप टिक मार सकते हो, क्योंकि ऐसा कोई शायद ही कोई सिंगर हो जिसने किराना घराना से शिक्षा आज ही डेट में ना ली हो, ली है। तो इनका सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य रहता है कि स्वरों का सही उच्चारण हो, माधुर पर जोर है। इसके अलावा धीमी गति से राग विकास करते हैं, लंबी और निरंतर पीछे आमतौर पर पारंपरिक रागों का उपयोग, सरगम बहुत कम बोलबंट यूज करते हैं, पाठ उच्चारण की स्पष्टता, कुछ कर्नाटक रागों विशेषताओं का उपयोग करते हैं और वाद्य रूप के विपरीत स्वर पर जोर, अत्यधिक सजावटी और जटिल तान गाते हैं। मतलब कि जो हिल हिल के बहुत गाते हैं ना, वो किराना घराना में आते हैं। किराना घराना के जो संस्थापक थे वो थे ये अब्दुल करीम खान। अब्दुल करीम खान का जन्म 11 नवंबर 1872 को उत्तर प्रदेश के शामली किराना शहर में हुआ था, जिसकी जड़ें संगीतकार भाई गुलाम अली और गुलाम मौला से जुड़ी थी। उनके पिता काले खान गुलाम अली के पोते थे। उस्ताद अब्दुल करीम खान अठारह सौ बहत्तर से सत्ताईस अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस तक एक भारतीय शास्त्रीय संगीत गाए थे और शास्त्रीय संगीत के कैराना घराना के संस्थापक अपने चतुर अपने चचेरे भाई अब्दुल वाहिद खान के साथ इन्होंने इस इस घराने की स्थापना की थी। तो किराना घराने की स्थापना किसने की थी? किराना घराने की जो स्थापना थी वो की थी अब्दुल करीम खान ने और उनके भाई अब्दुल वाहिद खान ने। इन दोनों ने मिलकर के किराना घराना की स्थापना की थी। तो किराना घराने की स्थापना किसने की थी? अब ठग गए क्या? कानपुर में कोई घराना है क्या सर? नहीं, कानपुर में कोई घराना नहीं है। ध्वजवाहक का मतलब हो गया फ्लैग बेयरर। आज की डेट में हिंदुस्तानी संगीत में अगर सबसे ज्यादा सिंगर किसी घराने ने दिए हैं तो वो किराना घराना ने दिए हैं और बहुत ही स्पष्ट गाते हैं और बहुत ही दमदार आवाज के साथ ये लोग गाते हैं, ऐसा कहा जाता है। तो इसके जो संस्थापक थे वो कौन थे? अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान। अब्दुल वाहिद खान और अब्दुल करीम खान ने किराना घराना की स्थापना की थी। अभी इसके जो इंपॉर्टेंट रोल आएंगे वो आएंगे विश्वनाथ जाधव, पंडित बीवी जाधव, पंडित आरवी जाधव, पंडित श्रीमती शकुंतला राजे जाधव, एक ही परिवार के लोग हैं। इसके अलावा रामचंद्र कुंडोलकर सुनसी, इनको जाना जाता है पंडित सवाई गंधर्व। हिंदुस्तानी म्यूजिक में एक बड़ा नाम है पंडित सवाई गंधर्व का। इसलिए नहीं कि बहुत अच्छा गाते थे, इसलिए क्योंकि इन्होंने बहुत सारे लोगों को ट्रेंड किया था। सवाई गंधर्व, सवाई गंधर्व किस घराने से बिलोंग करते हैं? किराना घराना से। बहुत बड़ा नाम है हिंदुस्तानी म्यूजिक में, आप ये मान के चले। इनके नाम पर डाक टिकट तक जारी किया गया है सवाई गंधर्व।
तो सवाई गंधर्व जो है बेसिकली ये आए तो कर्नाटक से थे, लेकिन किराना घराना को सीखा इन्होंने, कराना किराना घराना के बारे में बात की। रामचंद्र कुंड गोलकर सुनसी इनका पूरा नाम था। म्यूजिक की दुनिया में ये सवाई गंधर्व के नाम से फेमस है। सवाई गंधर्व कर्नाटक से बिलोंग करते हैं और किराना घराना के प्रमुख प्रतिपादक हैं। बहुत सारे लोगों को इन्होंने ट्रेंड किया था किराना घराना के अंतर्गत। तो ये इनकी सेकेंड पीढ़ी हुई, जिसके बाद में ये ये घराना जो है वो ऊंचाई पर पहुंचा। इस घराने का जो सबसे चमकता सितारा है, जिसने यहां नहीं पूरे विश्व में भारत की म्यूजिक की ख्याति को फैलाया, वो थे पंडित भीमचंद भीमसेन जोशी। पंडित भीमसेन जोशी, गुरुराज जोशी, 4 फरवरी 1922, 24 जनवरी 2011 में निधन हो गया। कर्नाटक से बिलोंग करते थे। ख्याल के साथ साथ ये भजन और अभंग के रूप में भी गाते थे। ये भारत के पहले संगीतकार थे जिनके संगीत कार्यक्रमों का न्यूयॉर्क शहर में पोस्टर के माध्यम से विज्ञापन किया गया था। जोशी ने अपने गुरु सवाई गंधर्व को श्रद्धांजलि के रूप में सालाना सवाई गंधर्व संगीत समारोह आयोजित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो पंडित भीमसेन जोशी का नाम आपने जरूर सुना होगा और ये पहले ऐसे संगीतकार थे जिनके कंसर्ट यानी जिनके प्रोग्राम का प्रचार प्रसार न्यूयॉर्क में पोस्टरों के माध्यम से किया गया था कि पंडित भीमसेन जोशी आने वाले हैं। ये ख्याल गायकी भी करते थे और भजन भी गाते थे। पंडित भीमसेन जोशी किसके शिष्य थे? सवाई गंधर्व के थे। डायरेक्ट प्रश्न पूछा है SSC ने, पंडित भीमसेन जोशी किस घराने से बिलोंग करते हैं? तो ये किससे बिलोंग करते हैं? किराना घराना से बिलोंग करते हैं, है ना। मिले सुर मेरा तुम्हारा में आपने इनको गाते हुए देखा होगा जब आता था। इसके अलावा प्रभा आत्रे, हीराबाई बरोडकर और गंगूबाई हंगल। गंगूबाई हंगल जो है ये पहली महिला है जो ख्याल गायकी या गायन के क्षेत्र में आई थी। मतलब सामूहिक रूप से देखिए दो तरह के संगीतकार होते हैं, एक वो जो संगीत से पैसा कमाते हैं और एक वो जो संगीत की उपासना करते हैं, पूजा के रूप में संगीत को लेते हैं। तो गंगूबाई हंगल जो है ये पैसे के लिए आई थी, मतलब ये आप कह सकते हैं कि प्रोफेशनल गायिका के रूप में गंगूबाई हंगल का नाम आता है। ये भी किराना घराना से संबंधित थी। हीराबाई बरोडकर, ये आपकी हीराबाई बरोडकर जो है किराना घराने से संबंधित है। प्रभा आत्रे, ये भी आपकी किससे संबंधित है? किराना घराना से संबंधित है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं पटियाला घराना। देखिए पटियाला घराना जो है इसमें आपको कई सारे संगीतकार भी मिलेंगे, मतलब गायक भी मिलेंगे और कई सारे आपको इसमें बजाने वाले भी मिलेंगे, यानी कि वादक भी मिलेंगे। तो पटियाला को अक्सर कुछ पहले से मौजूद घराने का समामेलन माना गया है। इसमें दिल्ली घराना भी था, ग्वालियर घराना भी आया, जयपुर अतरौली घराने भी आया, तो इन तीनों को मिला लिया। तो पटियाला घराना जो है तीन घरानों को मिलकर बना। दिल्ली घराना अमीर खुसरो ने शुरू किया था, बाद में खत्म हो गया वो। तो दिल्ली घराना जो अमीर खुसरो ने शुरू किया था बाद में, इससे भी सबसे पुराना अगर हम बात करें तो था कव्वाल बच्चों का घराना, वो तेरहवीं शताब्दी में आ गया था। तो कव्वाल बच्चों का घराना, उसमें कव्वाली करते थे वो लोग, लेकिन वो घराना भी बाद में खत्म हो गया। आज की डेट में जो घराने प्रचलन में है वो वही है, ग्वालियर, किराना, भिंडी बाजार और ये पटियाला घराना।
तो जो पटियाला घराना है ये तीन घरानों का मिक्सचर है, ये दिल्ली घराना, ग्वालियर घराना और जयपुर अतरौली घराना। मतलब उस टाइम कुछ घराने चल रहे थे, उनको मिला करके इन्होंने अपना मिल, मिलजुल के कि उनका थोड़ा उनका सिंगिंग ले लिया। और इसका वजह ये रही कि इसके अंदर जो भी सिंगर आए वो कहीं ना कहीं कोई ग्वालियर घराने से सीख के आ गया, कोई जयपुर अतरौली घराने से सीख कर आ गया, है ना, कोई दिल्ली घराने से सीख कर आ गया। तो कुल मिला के ये मिली जुली गायकी जो है वो इसके अंदर देखने को मिलती है। फिलहाल अगर हम बात करें, इसमें टप्पा शैली का प्रभाव है। टप्पा शैली जो होती है ये राजस्थान का एक लोकल होते थे, जो जो ऊंट सवार होते थे ना, ऊंट चलाने वाले होते थे, वो लोग टप्पा गायन करते थे। होता है ना कुछ फोक सॉन्ग गाना, गाना शुरू कर देते थे, तो जो ऊंट सवार हुआ करते थे वो फोक सॉन्ग गाया करते थे, उनके हिसाब से ये चलता था। तो फिलहाल इसमें उस्ताद अली बख्श जरनैल खान, फाउंडर ऑफ पटियाला घराना, फतेह अली खान के साथ मिल करके, यानी अली बख्श जनरल खान ने क्या किया, एक भारतीय शास्त्रीय गायक थे, अपने अपने दोस्त फतेह अली खान के साथ मिलकर उन्होंने पटियाला घराने की स्थापना की, फिर एक टीम के साथ गाने लगे। पटियाला घराने में उस्ताद बड़े गुलाम अली खान, गुलाम अली का नाम आपने बहुत सुना होगा, गजल गायक भी रहे हैं ये। मलिका पुखराज, गौहर जान और पाकिस्तान के प्रमुख गजल गायक गुलाम अली कई उल्लेखनीय इनके शिष्य रहे हैं। तो पटियाला घराने में उस्ताद बड़े बड़े गुलाम अली खान, मलिका पुखराज, गौहर जान, गौहर जान और प्रसिद्ध गजल गायक गुलाम अली सहित कई उल्लेखनीय इनके शिष्य रहे हैं। तो ये हैं बड़े गुलाम अली खान, है ना, ये हैं आपके जगदीश प्रसाद, ये है बंगाली सिंगर संध्या मुखर्जी। संध्या मुखर्जी का अभी हाल ही में नब्बे वर्ष की आयु में निधन हो गया था और इस बार 2022 में इनको पद्मश्री दिया जाने वाला था। बंगाली आ, सिंगर है, मना कर दिया नहीं लेंगे पद्मश्री, क्योंकि कम से कम हमें पद्म भूषण, पद्म विभूषण दो, पद्मश्री हमारे जैसे सिंगर के लिए नब्बे साल से हम सेवा कर रहे हैं, हमें नहीं चाहिए। बाद में इनका देहांत हो गया था। तो संध्या मुखर्जी, मुझे ऐसा लगता है कि इनके बारे में पूछा जाने लायक है कि संध्या मुखर्जी जो है वो किस घराने से बिलोंग करती हैं, पटियाले घराने से बिलोंग करती हैं। इसके अलावा यह है पंडित अजय चक्रवर्ती, इनके बारे में यह है कि ये थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड जो है 2020 में इन्हें मिला है, यानी कि पद्म भूषण जो है इन्हें 2020 में दिया गया है। तो बड़े गुलाम अली खान, गौहर जान, जगदीश प्रसाद, संध्या मुखर्जी और अजीत चक्रवर्ती, ये किस घराने से संबंधित है? ये पटियाले घराने से संबंधित है। ये किस घराने से संबंधित है? पटियाले घराने से। ठीक है, आ गई बात समझ में। तो अगर हम बात करें कि इसकी स्थापना किसने की है पटियाला घराने की, तो फतेह अली खान और अली बख्श खान। पटियाला घराने की स्थापना किसने की है? फतेह अली खान और अली बख्श खान। बड़े गुलाम अली, छोटे गुलाम अली, जितने भी गुलाम अली हैं सब पटियाला घराने के हैं। गौहर जान, गौहर जान जो है बहुत फेमस गायिका रही हैं, पाकिस्तान की रही हैं ना, उन्हें पता नहीं क्या बोला जाता था, एक नाम मुझे याद नहीं आ रहा, हो सकता भी आगे आ जाएगा, ठीक है। तो ये किससे है? मलिका पुखराज, गौहर जान, ये प्रमुख गायिका जो रही हैं यहाँ की। तो बड़े गुलाम अली का नाम याद रखना काफी फेमस है। इसमें से संध्या मुखर्जी का नाम जरूर याद रखें क्योंकि इनका भी हाल ही में देहांत हो गया है और इसी बार हुआ है, 2022 में इनका देहांत हुआ है, तो ये चर्चा में जरूर हो सकती है। पद्म विभूषण लेने से पद्मश्री दिया जाता, मना कर दिया, जबकि पद्म भूषण मिला था अजय चक्रवर्ती को 2020 में। आगरा घराना की बात करते हैं। आगरा घराना पे जाने से पहले एक बढ़िया सी कहानी सुनो। आगरा घराना है ना, आगरा का घराना पुराना है। आगरा का घराना जो है, वैसे इसकी नींव काफी पहले पड़ गई थी, लेकिन इसने देखिए घराना तब स्टार्ट होता है जब, ऐसा नहीं है कि आदमी ने गाना शुरू कर दिया तो मैं घराना बना लिया। घराना का स्टार्ट तब होता है जब कोई अपने यहाँ किसी को ट्रेंड करने लगे, गाना गाने गाने के आगे लेके आने लगे। तो कहानी कुछ इस प्रकार की है कि व्यापक मानता है कि देवगिरी के नायक गोपाल ही, देवगिरी के नायक गोपाल ही आगरा घराने के आधार प्रदान करने के लिए पूरी तरह से जिम्मेदार है। 1307 ईस्वी में अलाउद्दीन ने देवगिरी के राजा रामचंद्र पर युद्ध की घोषणा की और उसे हरा दिया। पराजित राजा को अपने सिंहासन पर इस शर्त पर बैठने की अनुमति दी कि वह नायक गोपाल को अलाउद्दीन खिलजी के साथ दिल्ली भेजे, और यह सब अमीर खुसरो के कहने पर हो रहा था। अमीर खुसरो जो था वो एक तरह से इकट्ठा कर रहा था सबको। तो अमीर खुसरो ने क्या किया, नायक गोपाल को बुलाया, आओ बेटा मिलकर के कुछ गाते हैं, और नौहर बानी की शुरुआत की। तो नौहर बानी का जनक कौन होता है? नौहर बानी के जनक थे नायक गोपाल। ये आगरा से गए, इनके बोलचाल में थोड़ा डिफरेंट था, दिल्ली पहुंचे, वहां पर अमीर खुसरो के साथ उर्दू समावेश में आए और एक नई गायक शैली का आविष्कार होता है, वो बनता है नौहर बानी। तो आगरा घराना का जो संस्थापक माना जाता है, जो पहला सिंगर माना जाता है आगरा घराने की तरफ से, वो माने जाते हैं नायक गोपाल। क्या माने जाते हैं? नायक गोपाल। बाद में आगरा घराने में ख्याल गायन का स्वरूप वाद्यों में कम और स्वर को अधिक महत्व देने पर केंद्रित है, यानी ये बजा बजाओ कम गाओ ज्यादा, उस तरह के हैं मामला। तो आगरा घराने में सुरों को गाने के तरीकों की मांग की है कि गायन किसी भी अन्य घराने की ख्याल गायकी की तुलना में अधिक शक्तिशाली और विशाल हो। ये इतना तेज आवाज में गाते हैं आगरा घराने वाले, धा धाड़ की आवाज आती है, कुल अलग तरीके से, मतलब दुम दम दुम दुम दा दा, ऐसे इस तरीके से वाला, इस तरह वाला गायन होता है आगरा घराने का। मैं एक मजाक के तौर पर बता रहा हूं ताकि आपको याद बना रहे। एक और विशेषता है आगरा घराने के लिए विशेष रूप शानदार बोलकारी के साथ इसका उत्कृष्ट द्रुत ख्याल संगीत है जो पूर्ण लयबद्ध प्रभावों का भी उपयोग करता है। अब एक चीज मैं आपको बताता हूं, जो ख्याल गायकी है वो तीन तरीके की गायकी होती है, मध्यम लय ख्याल, द्रुत ख्याल और विलंबित ख्याल। तीन तरह के ख्याल होते हैं। अब इसको समझना ध्यान से। गायकी जो बनी है हिंदुस्तानी वो पूरी हार्ट बीट पर बनी हुई, बहुत साइंटिफिक है यार ये सब।
अगर जो साइक्लिसिटी है गाने की, मतलब जिसमें जो ताल है, वो ताल आपकी हृदय की धक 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 जो स्पीड है उससे रिदम कर रही है, उससे मैच कर रही है, और इस तरीके से गाना गाया जा रहा है, तो वो सीधे दिल पर पहुंचता है। वो सीधे दिल पर पहुंचता है, यानी आपकी हार्ट बीट को आराम देता है, आप थोड़ा सा अच्छा महसूस करते हैं, अच्छा महसूस करते हैं मतलब सुकून भरा महसूस करते हैं। तो इसको कहा जाता है मध्यम लय ख्याल गायकन, ख्याल गायन। अगर इसी को थोड़ा धीमा कर दिया जाए, मतलब गायन इस तरीके से किया जाए कि आपकी हार्ट बीट का जस्ट हाफ हो, तो आपको दुख फील होता है, आपको सैडनेस फील होगी, आपके म्यूजिक के अंदर सैडनेस फील होगी, आपका मन भी थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे उदास होने लगेगा, वियोग जैसा आपको फील होगा। इसे कहा जाता है विलंबित ख्याल गायन। लेकिन अगर इसको जस्ट डबल कर दिया जाए, जितनी आपकी हार्ट बीट है उसको डबल कर दिया जाए, तो रेजोनेंस जो होता है साइंटिफिकली आपके माइंड और आपके गायन के बीच में, आपके लिरिक्स के बीच में, आपके सिंगिंग के बीच में, इससे आप और अच्छा महसूस करेंगे, आप ऊर्जावान महसूस करेंगे। जैसे वीर रस की कोई कविता आप सुन लें, तो इसे कहते हैं द्रुत ख्याल। तो जो द्रुत ख्याल का गायन है वो आगरा घराने वाले बहुत तेज करते थे, और शानदार बोलकारी, एकदम गड़गड़ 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 गड़ ट्रेन चल रही है जैसे, वैसा वाला गायन। तो इस भारी स्पर्श बीट के साथ तान अक्सर तोप की फायरिंग, गरज और बिजली की आवाज जैसी आवाजें निकालते हैं, ऐसा वाला आवाज निकालते हैं। इस तरीके से ये गायन करते थे। ठीक है, आ गई बात समझ। तो ये क्या था, आगरे घराने की विशेषता है। जैसे जिसको भी ऐसे पगलाते हुए सुनो, मतलब म्यूजिक सुन के तुम बता सकते हो कि आगरे घराने का। सुना है कि नहीं ऐसे गाना सुना है, सुने हैं कि नहीं सुने? नहीं थके, थके तो नहीं हो? नहीं थकना नहीं भाई, मजा आ रहा है मुझे पढ़ाने में भी। बोल टांस वगैरह होते हैं। देखिए बोल तान क्या होती है, जब आलाप शुरू में गाया जाता है तो आलाप होता है, और आलाप बीच में गा दिया जाए तो उसे क्या कहते हैं, तान बोलते हैं। जैसे तुमसे मिलना बातें करना बड़ा अच्छा लगता है, क्या है ये क्यों है ये, हाँ मगर जो भी है, ये तान है। ये अगर शुरू में गाई जाएगी तो क्या होगी, आलाप होगी, बीच में गाई जाएगी तो तान होगी। और बोल तान का मतलब गाने के ही शब्दों का प्रयोग बीच में तान में कर देना, उसे क्या कहते हैं, बोल तान कहते हैं। और सिर्फ तान मतलब जैसे जैसे जो मैंने गाया ना, आ, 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 मैंने आ से गाया, मैंने गाने के शब्द का इस्तेमाल नहीं किया, मैंने गाया क्या मतलब बिगाड़ा जो वो, ठीक है ठीक है। चलो एक एक कह रहा था current affairs की फीस कम कर दो, तुमको लग रहा है इतना कंटेंट बनाने के बाद मुझे फीस कम करनी चाहिए? बेटा इससे बढ़िया तो तुम दो बोतल खून ले लो मेरा, है अब तो फीस बढ़ने का टाइम आ गया है, न्यू ईयर आ गया है। चलो मैं कौन से घराने का हूं? मैं मिश्रा घराने का हूं, अपना ही घराना बनाऊंगा मैं, एकदम अलग ही स्टाइल पे गाऊंगा। आगरा घराना समझ में आ गया होगा। तो आगरा घराना के प्रतिपादक कौन थे? आगरा घराना कौन लेके आया? नायक गोपाल लेके आया। बेचारे को जबरदस्ती, चल आगरा घराना कैसे नहीं बनाएगा, चल तुझे आगरा घराना बनाना पड़ेगा। अमीर खुसरो का बहुत दिमाग चला, अमीर खुसरो उठा करके ले आए उसको। आगे बढ़ो, इनको देखो, ये मेन फाउंडर है, मतलब वो पहला सिंगर था आगरा घराने का जिसने एक गायन शैली लाई और फिर इनको पसंद आ गई। इनका नाम बड़ा अच्छा है, इनका नाम है घग्गे खुदा बख्श। कौन से खुदा बख्श? घग्गे खुदा बख्श। तो घा से घराना और घग्गे से घग्गा। घग्गे जो उस्ताद घागे खुदा बख्श ही थे जो ग्वालियर घराने से आगरा घराना लाए थे। यानी कि जो आगरा घराना निकाला गया है ना, वो ग्वालियर घराने से पकड़ करके निकल ग्वालियर घराना, निकल आगरा घराना, तो ऐसे करके निकाला गया है। खुदा बख्श ने इसे नाथन पीर बख्श से सीखा और फिर इसमें अपना स्पर्श जोड़ा। 19वीं सदी के अंत में था जब अतरौली घराने की ख्याल शैली को भी इसमें जोड़ दिया गया। माना जाता था कि उनके पास एक सुरीली आवाज थी, ऐसा माना जाता था कि उनकी आवाज सुनने वालों की आंखों में आंसू ला सकती थी। तो आंसू लाने वाले कौन थे? घग्गे खुदा बख्श। घग्गे खुदा बख्श को ही पहला प्रतिपादक माना जाता है आगरे घराने का। आप इसे एक्सपोनेंट भी कह सकते हैं। एक्सपोनेंट वो व्यक्ति होता है जो पहले से ही कोई घराना शुरू हो गया, अपना टच डाला और उसको एकदम अलग ही साइड में ले आए। तो पहली बात, आगरे घराने की विशेषताएं क्या है? आगरे घराने की विशेषता यह है कि ये तीन घरानों से मिलकर बना है, दिल्ली, ग्वालियर और जयपुर अतरौली घराना। इसके पहले थे नायक गोपाल और दूसरे आए घग्गे खुदा बख्श। ऐसी सुरीली आवाज कि लोगों की आंखों में आंसू आ जाएं, जैसे मेरी आवाज, मेरी आंखें, मेरी आवाज तुम अभी अभी मैं एक घंटा गा लूं ना तो तुम्हारे कान के पर्दे पड़ जाएं, है ना? सही है एकदम चकाचक। आगे बढ़ो। इसके अलावा गुलाम अब्बास खान, गुलाम अब्बास खान जो है ये घग्गे खुदा बख्श लड़के थे। फैयाज खान जो है ये इनकी बेटी होती थी, एक उनका नाम क्या था, नाम मैं भूल रहा हूं, वो गायन में नहीं थी लेकिन उनकी बेटी का बेटा है ये। Vilayat Hussain Khan is a very very important, ये SSC ने पूछा। विलायत हुसैन खान किस घराने से संबंधित है? विलायत हुसैन खान किस घराने से संबंधित है? आगरा का घराना पुराना है ना, जोहराबाई आगरे वाली, नाम सही पता चल जाएगा, बस आगरे वाली हटा देंगे तो गड़बड़ हो जाएगा। तो जोहराबाई आगरे वाली जो है ये आपकी किससे संबंधित है? आगरे से संबंधित है। इसके अलावा दिलीप चंद्र बेदी, दिलीप चंद्र बेदी और जितेंद्र अभिषेकी, जितेंद्र अभिषेकी ये आगरा घराने के प्रमुख सिंगर हैं। किस घराने के प्रमुख सिंगर हैं? आगरा घराने के। ठीक है। रीजनिंग की क्लास भैया अब पेड चलती है, एकदम चकाचक पेड चल रही है, है ना। आगे बढ़ा जाए तो आगरा का gharana पुराना, जोहराबाई आगरे वाली, विलायत हुसैन खान, घग्गे खुदा बख्श, मोहम्मद फैयाज खान, जितेंद्र अभिषेकी एंड गुलाम अब्बास खान, ये किससे संबंधित हैं? आगरा के घराने से हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं भिंडी बाजार gharana. अगर मैं आपसे कहूं कि आपके जितने भी बॉलीवुड सिंगर हैं, झुम बराबर झुम सराबी झुम बराबर झुम, गाना सुना है? नहीं सुना है? सुनना चाहिए भाई। एजाज खान। और एक गाना था, चढ़ता सूरज धीरे धीरे ढलता है ढल जाएगा, है ना, ये है थे एजाज खान, भिंडी बाजार घराने से संबंधित है। जितने भी कव्वाली गायन आज की डेट में बॉलीवुड में जितनी भी सिंगिंग हो रही है वो सारी की सारी भिंडी बाजार घराने से। आशा भोसले भिंडी बाजार घराने से, आ, क्या नाम है उनका, लता मंगेशकर भिंडी बाजार घराने से। एक्चुअल में क्या है, मुंबई में एक जगह है, महाराष्ट्र में एक जगह है मुंबई, मुंबई में एक जगह है जहां पे एक, एक होटल था, वीरसा होटल करके, उसके नीचे एक बाजार लगता था। तो अंग्रेजों के जमाने में इसे कहा जाता था बिहाइंड द बाजार। वहीं पर सारे सिंगर इकट्ठा हुआ करते थे, वो गाना वाना गाते थे। प्रतिपादक अभी मैं बता दूंगा। धीरे धीरे वहीं पर सिंगिंग डेवलप हुई, मुंबई की जो भी सिंगिंग है वो वहां पर डेवलप हुई, ख्याल गायकी जो है वो वहीं पर डेवलप हुई। बिहाइंड द बाजार, बिहाइंड द बाजार, बिहाइंड द बाजार, धीरे धीरे क्या बन गया, भिंडी बाजार बन गया। वहां पे भिंडी की बाजार नहीं होती थी, बिहाइंड द बाजार को भिंडी बाजार कर दिया उन लोगों ने। तो हाल फिलहाल भिंडी बाजार घराने की स्थापना 1890, अब देखो ये सबसे नया gharana मिल रहा है, 1890 के आसपास है। छज्जू खान, नजीर खान और खादिम हुसैन खान ने मुंबई के भिंडी बाजार इलाके में की थी। इसमें क्या है, खुले स्वर में गाते हैं, सांस के नियंत्रण पर जोर देते हैं और प्राथमिकता देते हैं, कुएं का उपयोग करते हैं। कुएं का उपयोग कहां पे आ गया भाई, टेम्पो का उपयोग करते हैं। Use of well known Marukhand and Khande Meru system extended alap. तो मेरुखंड और खांड मेरू, मेरुखंड और खांड मेरू आलाप के कोई सिस्टम होंगे, I don't know, तो उसका इस्तेमाल करते हैं भिंडी बाजार वाले। आमिर खान का नाम आपने सुना होगा, आमिर खान अपना गजनी वाला नहीं, आमिर खान एक बहुत ही प्रसिद्ध गायक हैं, उनका नाम आपने सुना होगा। उनके पिता जो है वो भिंडी बाजार घराने से ही बिलोंग करते थे। छज्जू खान के बेटे अमन अली खान, अंजनी बाई मालपेकर इस घराने के प्रसिद्ध प्रतिपादक हैं, यानी एक्सपोनेंट है, well known exponent of Chhajju Khan के बेटे अमन अली खान। अमन अली खान का नाम भी बहुत बड़ा है और SSC ने डायरेक्ट पूछा है कि अमन अली खान किस घराने के हैं, भिंडी बाजार घराने के हैं। अंजनी बाई मालपेकर इस घराने की प्रसिद्ध प्रतिपादक है और आमिर खान के पिता सहमीर खान भी इसी घराने से ताल्लुक रखते थे और उन्होंने ही अपने ये परंपरा अपने बेटे को सौंपी। मेन बात क्या है, छज्जू खान, नजीर खान और खादिम हुसैन खान। छज्जू खान, नदीर, नजीम खान और छाजू नजीर, नाजिर, नजीर खान और खादिम हुसैन, ये किसके संबंध संबंधित हैं? भिंडी बाजार घराने से संबंधित हैं और ये लोग भी यूपी से ही गए हैं। अंजनी बाई मालपेकर, बहुत सुंदर, बेइंतहा खूबसूरत, इतनी सुंदर कि इनको देख करके राजा रवि वर्मा ने पेंटिंग बनाई। राजा रवि वर्मा का नाम सुना होगा, मूवी आई थी, है ना, पेंटिंग बनाया करते थे। अच्छी पेंटिंग नहीं बनाते, मतलब अच्छी बनाते थे बट अच्छी टाइप की नहीं बनाते थे, थोड़ा अलग टाइप की पेंटिंग बना देते थे। मतलब उनका विशेष जो जोर रहता था वो स्त्री सौंदर्य पे रहता था। हाल फिलहाल हम बात करें तो अंजनी बाई मालपेकर हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के भिंडी बाजार घराने से संबंधित एक प्रसिद्ध भारतीय शास्त्रीय गायिका थी। उन्नीस सौ अट्ठावन में, बहुत इंपॉर्टेंट, ध्यान से पढ़ना और मजा आए इस कंटेक्ट, इस कंटेंट में, इस पॉइंट पे अगर मजा आए तो तुम्हें लगे कि हाँ SSC क्या आईएएस भी ये प्रश्न पूछ सकता है, तो लाइक लहरते हुए नजर आने चाहिए, नहीं आने चाहिए। देखो मैं कितना खुश हूं, है ना, इतने कम बच्चे हैं फिर भी मैं कितना खुश हूं, पागल हूं ना मैं। चलो उन्नीस सौ अट्ठावन में वह संगीत नाटक एकेडमी फेलोशिप से सम्मानित होनी पहली महिला बनी। संगीत नाटक एकेडमी संगीत और नृत्य नाटक एकेडमी के लिए भारत की राष्ट्रीय एकेडमी द्वारा प्रदान किया जाने वाला सर्वोच्च सम्मान है। अपनी युवावस्था में अपनी सुंदरता के लिए प्रशंसित मालपेकर चित्रकारों राजा रवि वर्मा और एमवी धुरंधर की प्रेरणा थी। अक्सर इन्हीं की जो है वो फोटो बनाया करते थे। तो ये कौन है? अंजनी बाई मालपेकर। किससे संबंधित हैं? कौन से संबंधित हैं? मेंस के लिए कुछ नहीं करना है। हाँ, रंग रसिया। <laughs> चलो इसके अलावा अगर देखा जाए तो उस्ताद अमन अली खान के जो शिष्य रहे उसमें अशरफ हुसैन, लता मंगेशकर, वसंत राव देशपांडे एंड मन्ना डे। मन्ना डे का नाम सुना होगा, संगीतकार। ये किसके, ये मत याद रखो कि ये किसके शिष्य थे, ये याद रखो कि ये किस घराने से है। भिंडी बाजार, मुंबई वाले तो सारे भिंडी बाजार से ही है। अंजनी बाई मालपेकर की देखिए कुमार गंधर्व। अब देखो ये कुमार गंधर्व यहां पे मिले आके, कुमार गंधर्व ग्वालियर घराने में भी मिले थे, याद आया? तो ऐसा है कि आदमी यहां से सीखा निकल गया उस घराने में, ऐसा है तो कंफ्यूजन हो सकता है। किशोरी आमोनकर, किशोरी आमोनकर भाई साहब ये जयपुर अतरौली घराने में भी हैं। ये किसमें है? ये जयपुर अतरौली घराने में भी हैं और भिंडी बाजार घराने में भी है। तो अगर भिंडी बाजार घराना ना मिले तो जयपुर अतरौली घराना कर देना। ये अगर भिंडी बाजार घराना ना मिले कुमार गंधर्व को क्या कर देना, किसमें कर देना? अच्छा वो सवाई गंधर्व थे, सॉरी माफी चाहूंगा, वो सवाई गंधर्व था, माफी चाहूंगा, सवाई गंधर्व है वो। बेगम अख्तर, क्वीन ऑफ गजल, नैना देवी। आगे शिव कुमार शुक्ला के पंडित दयानंद देव गंधर्व, मनोज पटेल, बसंती साठे, मुकुंद व्यास, संगीता पंधारपुरकर, अनिल वैष्णव। अभी मैं प्रश्न भी पूछूंगा और जो प्रश्न का जवाब नहीं देगा उसको डंडे भी चटकाऊंगा। द्वारकानाथ भोसले, पंडित ईश्वर नंद्रा, सुभाष देसाई, नीलम याग्निक, मितालई देसी, किरण शुक्ला एंड इसको छोड़ दो, नवरंग नागपेकर, आशा भोसले का नाम पकड़ो, जितेंद्र अभिषेकी, इनका नाम पकड़ो, जितेंद्र अभिषेकी हम लोग लेकर आए थे अभी। सुमन कल्याणपुर नाम सुना होगा। और चिट्ठी न कोई सन, नहीं ये नहीं, चिट्ठी आई है, आई है, बड़े दिनों के बाद चिट्ठी आई है। पंकज उधास, पंकज उधास जो है ये किस घराने से संबंधित है? भिंडी बाजार घराने से संबंधित है। ठीक है, आ गया समझ में? ठीक, चलो नेक्स्ट करते हैं। इनको देखो, जुम बराबर अजीज नजान, एजाज खान नहीं, अजीज नजान की गजल है ये, जूम बराबर जूम शराबी, ये भी किससे संबंधित है? भिंडी बाजार घराने से संबंधित है। इसके अलावा कुछ और घराने हैं जो बहुत फेमस तो नहीं है, लेकिन उसमें कुछ कुछ काफी चीजें इंपॉर्टेंट है। जैसे जयपुर अतरौली घराना, इसकी स्थापना अलादिया खान ने की थी लेट नाइनटीन सेंचुरी में। केसरबाई केरकर, मोगूबाई कुर्डेकर, किशोरी अमोनकर। देखो मैंने बोला ना, किशोरी अमोनकर जो है वो जयपुर अतरौली घराने में भी है और आपके भिंडी बाजार घराने में भी है। Mewati gharana, Mewati gharana is a very, Pandit Jasraj का नाम आपने सुना होगा, पंडित जसराज, इनका संबंध किससे है? मेवाती घराने से है। घग्गे नजीर खान ने इसकी स्थापना की थी। दिल्ली घराना, हजरत अमीर खुसरो ने इसकी स्थापना की थी मियां सामती के साथ। सदरंग, अदरंग, मियां अचपल, अब इनके बारे में कुछ ज्यादा पूछा नहीं जाता है, फिर भी आप अगर मौका मिले तो इसको पढ़ लीजिएगा। चांद खान वगैरह इसमें है। दिल्ली घराना अब खत्म हो चुका है, अब दिल्ली घराने के बहुत फेमस सिंगर नहीं बचे हैं, जो निकल के आ गए हैं वो भिंडी बाजार घराना और किराना घराना ही निकल कर आ रहे हैं। किशोरी अमोनकर का नाम जरूर याद रखें, ये किस घराने से हैं? जयपुर अतरौली घराने से हैं, है ना। इसकी स्थापना किसने की थी? अलादिया खान ने की थी। मेवाती घराना भी जरूर आप याद रखें, जसराज, कला रामनाथ और सजीव अभ्यंकर, संजीव अभ्यंकर। ठीक है, कुछ कुछ तो याद हो ही रहा होगा, अभी जब क्वेश्चन कराऊंगा तो बिल्कुल याद हो जाएगा। अब बात करते हैं ठुमरी की। ठुमरी तीन ही हमको करने हैं, मतलब मेन हमने ध्रुपद कर लिया, ख्याल हमने कर लिया, अब ठुमरी करना है। ठुमरी के बाद हमें बहुत ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है क्योंकि यही तीन मेन गायक होते हैं। ठुमरी में क्या होता है कि थोड़ा और स्वतंत्रता आ जाती है ख्याल से। ठुमरी में छोटे छोटे पद होते हैं और ठुमरी गायन में मेन काम होता है, ठुमरी का जो शब्द है उससे थोड़ा आपको समझ में आएगा। ठुमरी मतलब ठुमकना, ऐसा गायन करना जिससे श्रृंगार रस की प्रधानता हो। ठुमरी मतलब ठुमकना, राधा जी ठुमकते ठुमकते चल रही हैं, कृष्ण जी उनके लिए गाना गा रहे हैं, इस तरीके के प्रादुर्भाव इसके अंतर्गत रहते हैं। तो ये एक semi classical music dance form है और ये ठुमकना वर्ड से डराइव हुआ है। ये मथुरा और वृंदावन के इधर उधर आपको ज्यादा मिलेगा। अब जैसे जैसे आप गायन में नीचे जाएंगे, जैसे ठुमरी के बाद आप जाएंगे तो ऐसे गायन मिलेंगे जो लोकल लेवल पे गाए जाते हैं, उनका इंडिया लेवल पे इतना डेवलपमेंट नहीं है, है ना। तो अब धीरे धीरे हम लोग फोक सॉन्ग की ओर आ रहे हैं, तो उधर ही जा रहे हैं। तो ध्रुपद से निकला ख्याल, ख्याल से निकली ठुमरी, ख्याल को भी थोड़ा सा और ज्यादा इलेबोरेट कर दिया, उसको अलग ही तरह से लेवल पे ले आए, मतलब थोड़ा सा उसमें ये चीजें डाल दी कि जो भी उसमें अलाप अलाप की बंदिशें वगैरह होती थी उसको बिल्कुल हटा दिया, सिर्फ और सिर्फ उसमें सौंदर्य की प्रधानता की गई, मतलब संगीत सुनने में अच्छा लगे, भाषा थोड़ी सी अच्छा हो जाए, तो वो ठुमरी के अंतर्गत था। Thumri is usually performed as the last item of khayal. अक्सर लोग ठुमरी का गायन तब करते हैं जब ख्याल का कंसर्ट हुआ, लास्ट में एक छोटी सी ठुमरी गा दी, थोड़ा सा ठुमरी गा दी, है ना, तो इसे बंदिश भी कहा जाता है। गिरिजा देवी का नाम याद रखिएगा, was an Indian classical singer, Senia and Banaras gharana. ये सेनिया और बनारस घराने से बिलोंग करती हैं और ये ठुमरी की क्वीन ऑफ ठुमरी कहलाती थी। क्वीन ऑफ ठुमरी कौन कहलाती थी? गिरिजा देवी। इनका देहांत हो गया 24 अक्टूबर 2017 में। क्वीन ऑफ ठुमरी कहलाती थी गिरिजा देवी। इसकी उत्पत्ति पूर्वी उत्तर प्रदेश में मुख्य रूप से लखनऊ और बनारस में 18वीं शताब्दी के आसपास हुई है। ये बंदिश की ठुमरी या बोलबंद थी और यह ज्यादातर लखनऊ के नवाब वाजिद अली शाह के दरबार में विकसित हुई। लखनऊ का ये जो नवाब था ना वाजिद अली शाह, ये खुद ठुमरी लिखा करता था और ठुमरी के जो लेखक होते हैं वो अक्सर अपने नाम के बाद पिया का इस्तेमाल करते हैं और ये अक्सर चीजों के नाम बदल देते हैं, जैसे पानी को पनेरवा कहेंगे, पिया को पियरुआ कहेंगे, कुछ भी बदल देते हैं। ब्रज भाषा का पुट इसमें कुछ ज्यादा आता है। तो अख्तर पिया के नाम से नवाब वाजिद अली शाह जो है उसको ठुमरी का जनक माना जाता है। ठुमरी एक तरह से हम ये बोले कि उस समय तवाइफों के जो कोठे में गाना गाया जाता था, थोड़ा सा हार्श वर्ड इस्तेमाल कर रहा हूं, लेकिन वो ठुमरी ही होती थी। आज की डेट में जो मुझे नौ लखा मंगवा दे ओ सैया दीवाने, ये ठुमरी है। ये क्या है? ठुमरी है। ठुमरी है, थोड़ा सा इसमें बॉलीवुड पुट मिला हुआ है तो उसको मिला करके ठुमरी बनाया गया। तो जो हिंदी सिंगो हिंदी फिल्मों में जो आपने तवाइफों वाले कोठे वाले गाने देखे हैं वो जो है वो ठुमरी गायन होता था। उसमें क्या करते थे, कत्थक मिला, क्योंकि यूपी के अंदर कत्थक होता था तो ठुमरी और कत्थक मिला करके पेश किया जाता था। तो ठुमरी इससे आप याद रखिएगा। दो तरह की ठुमरी होती है, एक है पूर्वी ठुमरी और एक है पंजाबी ठुमरी। पूर्वी ठुमरी जो है वो धीमी गति में गाई जाती है, जबकि पंजाबी ठुमरी जो है वो तेज गति में गाई जाती है, है ना, जीवंत होती है थोड़ी सी। पूर्वी ठुमरी के जो घराने हैं वो है बनारस और लखनऊ। इसमें तीन ही घराने हैं, बनारस और लखनऊ। तो बनारस घराना जो है वो ख्याली ख्याल का नहीं है, बनारस और लखनऊ घराने जो है वो ठुमरी के हैं, यानी ख्याल के एक स्टेप आगे हैं। और यहां पे आता है पटियाला घराना। ये पटियाला घराना वही है जो अभी हम लोगों ने ख्याल में देखा, उसमें भी कुछ लोग ठुमरी गाने लगे थे। ठुमरी दो तरह की होती है, एक होती है बनारस घराने वाले जो गाते हैं वो होते हैं बोल बनाओ ठुमरी। बोल बनाओ ठुमरी का मतलब ये होता है कि इसमें किसी भी तरीके के किसी भी राग का कभी भी इंसर्ट किया जा सकता है, मतलब कभी भी कोई भी राग इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। इसके शब्द कम होते हैं, गायन ज्यादा होता है। खड़े खड़े मतलब आ इस तरह के शब्दों के बीच में शब्द हम्म हा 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 इस तरह की चीजें ज्यादा होती हैं। मतलब आप, मैं रिलेट करवा रहा हूं आपको, ये एक्चुअल नहीं है, है ना। और जो बोल बंद ठुमरी होती है जिसे बंदिश कहा जाता है, उसमें शब्दों का बहुत कसाव रहता है। मतलब जैसे शेखर शंकर महादेवन का वो वाला गाना याद आ रहा है जिसमें वो बगैर सांस रोकते गाता गया, तो वो एक तरह के बोल बंद ठुमरी हो गई।
इसमें अगर देखा जाए तो रसूलन बाई बनारस घराने से, सिद्धेश्वरी देवी बनारस घराने से, गिरजा देवी बनारस घराने से, महादेव प्रसाद मिश्रा और चन्नू लाल मिश्रा। ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं ये रसूलन बाई की है, 1974 तक गायन में रही है। सिद्धेश्वरी देवी है 1977 तक रही। गिरजा देवी के बारे में अभी हम लोग ने बात की, उन्हें क्वीन ऑफ ठुमरी भी कहा जाता है। इसके बाद बात करेंगे पटियाला घराने की, ठीक है। इस तरह के ठुमरी गायन के लिए 19वीं शताब्दी में पटियाला घराने की स्थापना मियां कल्लू सिंह यानी कालू मियां खान के नाम से जाना जाता था, उनके द्वारा की गई थी, जो जयपुर दरबार के सारंगी वादक थे। उन्होंने अपने संगीत प्रशिक्षण अंतिम मुगल राजा बहादुर शाह जफर के दरबारी संगीतकार कुतुब बख्श से प्राप्त किया था। तनरस खान दिल्ली घराना और पटियाला के महाराज में बाद में दरबारी कवि बने। तो कालू मियां जो है वो ठुमरी के लिए प्रसिद्ध थे, किसमें? पटियाला घराना में। पटियाला घराना की एक और बहुत ही फेमस गायिका है गौहर जान के, अभी हम लोगों ने वहां पे भी नाम लिया था, गौहर जान। गौहर जान पहली ऐसी भारतीय सिंगर थी जिनका रिकॉर्ड हुआ था, मतलब उनकी जो गायकी थी वो रिकॉर्ड हुई थी। तो गौहर जान कोलकाता की भारतीय गायिका और नर्तकी थी। वह भारत में अठहत्तर आरपीएम रिकॉर्ड पर संगीत रिकॉर्ड करने वाली पहली कलाकारों में से एक थी, जिसे बाद में ग्रामोफोन कंपनी द्वारा जारी किया गया और इसके परिणाम स्वरूप उन्हें ग्रामोफोन गर्ल और भारत की पहली रिकॉर्डिंग सुपरस्टार के नाम से भी जाना जाता है। इनका नाम क्या था? गौहर जान। गौहर जान किस घराने से संबंधित है? पटियाले घराने से संबंधित है। बताइए प्लीज हेल्प। सर रीजनिंग का बैग कब आएगा? रीजनिंग का बैग चल रहा है भाई, ठीक है तो छोड़ दो भाई। गौहर जान, तो ग्रामोफोन गर्ल के रूप में किसे जाना जाता था? गौहर जान को। और ये किससे बिलोंग करती थी? पटियाला घराना से बिलोंग करती थी। अब देखो इनको देखो, ये है नूर जहां, मलिकाए तरन्नुम कहा जाता है, ये भी ठुमरी गायन में फेमस है। मतलब अब जैसे जैसे आप नीचे जाएंगे तो आपको लेटेस्ट सिंगिंग मिलेगी। बेगम अख्तर, हिंदी गजल क्लासिक, गजल क्वीन ऑफ इंडिया, मलिकाए तरन्नुम ये पाकिस्तान की गायिका है नूर जहान। और एक है सावन बीता जाए सावन बीता जाए, ये गाना सुना है? बहुत पुरानी फिल्म है, मुझे याद नहीं है, लक्ष्मी शंकर ने इसे कंपोज किया था। ये है निर्मला देवी। तो जितना भी आप फिल्मी गाने सुनेंगे ऑलमोस्ट वो सारे के सारे क्या है, ठुमरी गायन में है। ऑलमोस्ट जो पुराने टाइम पे है या अभी है, जिनमें वाकई में लिरिक्स वगैरह होते थे। सावन बीता जाए, ये तो सुना होगा, सावन बीता जाए, तो ये किसका है? ठुमरी है। बेगम अख्तर किस घराने से संबंधित है? बेगम अख्तर जो है वो आपके पटियाला घराने से संबंधित है। नूर जहान पटियाला घराना और ये निर्मला देवी पटियाला घराने से संबंधित है। ठीक है, आगे है नेक्स्ट वन, लखनऊ घराना, बंदिश की ठुमरी, बहुत ही कसे कसे गाते हैं ये। और बिंदादीन महाराज का नाम आपने सुना होगा, ये लखनऊ घराने से संबंधित है।
In the two decade preceding the great revolt अठारह सत्तावन के बाद में ठुमरी जो है वो लखनऊ में काफी ऊंचाई पर पहुंची। मैंने पहले ही आपको बताया कि लखनऊ घराने की जो ठुमरी है वो मेनली तवायफों के कोठों पर चलती थी, वहां पर गाई जाती थी। तो लखनवी तवायफ टिल मिड नाइनटीन सेंचुरी। सादिक अली खान, वाज, वाजिद अली शाह के जो as a father of present day of genre thumri, यानी वाजिद अली शाह जो लखनऊ का नवाब था वाजिद अली शाह, उसको ठुमरी का प्रतिपादक माना जाता है, ठुमरी का संस्थापक माना जाता है, ठुमरी गायन में आगे माना जाता है। इसके बाद सादिक अली खान जो सिंगल मोस्ट इंपॉर्टेंट फिगर है लखनऊ घराने को डेवलप करने के लिए, सादिक अली खान लखनऊ से संबंधित है। तो वाजिद अली शाह लखनऊ घराना, सादिक अली खान लखनऊ घराना, बिंदादीन महाराज, कादर पिया और कुछ फेमस तवायफ रही, हैदर जान और नजमा, ये फेमस सिंगर भी रहे, तो ये लखनऊ घराने से संबंधित थे। तो ये रहा हमारा तीनों घराने हमने कंप्लीट किए। बनारस घराना हमने कंप्लीट किया, फिर उसके बाद हमने क्या कंप्लीट किया, लख फिर हमने कंप्लीट किया पटियाला घराना, और फिर हमने कंप्लीट किया आपका, एक बार दोबारा दिखा देता हूं। बनारस घराने में सबसे पहला बनारस घराने के लिए जो टॉप पर आई हैं वो हैं, मतलब बनारस घराने में रसूलन बाई, सिद्धेश्वरी देवी, महादेव प्रसाद मिश्रा और चुन्नूलाल मिश्रा। पटियाले घराने में वही आ गए मियाँ कालू, कालू मियाँ, गौहर जान, बेगम अख्तर, निर्मला देवी और नूर जहान। फिर लखनऊ घराने में बंदिश तवायफों के लिए था हैदर जान, बिंदादीन महाराज और कादर पिया। अब बात करेंगे तराना। तराना जो है हिंदी में नहीं है, कोई बात नहीं। तराना जो है ये आपका नॉर्थ इंडिया में डेवलप हुआ और इससे नॉर्थ इंडिया से ये ये अमीर खुसरो ने इसका उत्पादन किया, मतलब अमीर खुसरो ने तराना को लेकर गया। ये सूफी में कलवाना होता है, उसी से बनाया गया तराना। जब ठुमरी को थोड़ा सा और छोटा कर दिया जाता है तो तराना, कोई चार लाइन का तराना गुनगुना दो, तराना जो है वो बहुत छोटी सिंगिंग होती है और ये रिदम में रिदम में गाया जाता है। Tarana was also used by Guru Gobind Singh. Guru Gobind Singh ji ने भी तराने का प्रयोग किया था। पंडित रतन मोहन मिश्रा जो हैं वो वर्तमान समय में सबसे तेज तराना गायक माने जाते हैं। ये मेवाती घराने से बिलोंग करते हैं। आमिर खान जो हैं ये इंदौर घराने से हैं और निसार हुसैन खान जो हैं ये रामपुर सासावान घराने से हैं। बाद में इन्होंने अपना अलग घराना बना लिया निसार हुसैन खान ने, रामपुर सासावान घराना। ये प्रमुख तराना गायकों में से एक है। उस्ताद आमिर खान, पंडित रतन मोहन शर्मा। पंडित रतन मोहन शर्मा किससे हैं? तराना गायकों में से संबंधित है। धमार की बात करें, होली के टाइम अक्सर आपने देखा होगा गांव देहातों में गीत गाए जाते हैं, उनको या तो होरी कहा जाता है या फिर धमार कहा जाता है। जब बहुत धीमे धीमे गाया जाता है ख्याल को तो उसे धमार कहते हैं। होली के टाइम पे अगर आप ख्याल सिंगिंग को बहुत धीमे धीमे करें तो वो धमार कहलाता है, और अगर आप तेज सिंगिंग करें तो उसे होरी कहा जाता है। तो ये दो अलग अलग फॉर्म हो जाते हैं। पांचवा, धमार ताल पर सेट ध्रुपद शैली के गीत को धमार भी कहा जाता है। धमार भी ध्रुपद की तरह एक रचना है जिसमें पखावज, ये पखावज क्या होता है, एक ढोल होता है। ढोल कैसा, ऐसा वाला, तिकोना टाइप का। साउथ में आपने पखावत देखा होगा, ड्रम के तरीके इसको बजाया जाता है। या विशेष रूप से बरसाना, मथुरा, वृंदावन में क्षेत्र में खेली जाने वाली होली के त्यौहार के दौरान गाया जाता है, या गोपियों के साथ भगवान कृष्ण के प्रेम प्रसंग को उजागर करता है। धमार ताल में चौदह बीट हैं, जिन्हें पांच दो तीन चार के पैटर्न में विषम रूप से समूहीकृत किया गया है। तो धमार कहाँ गाया जाता है? बरसाना, मथुरा, वृंदावन में गाया जाता है। धमार क्या है? होली के टाइम गाया जाने वाला गीत है। और इसी तरीके से एक होता है होरी। होरी अर्धशास्त्रीय गायन की शैली है जो उत्तर प्रदेश और बिहार में लोकप्रिय है। इसे भैरवी, ठुमरी आदि से सजाया जाता है। यह चैती, सवानी और कजरी जैसे मौसमों की गीतों श्रृंखला है। यह बनारस, मिर्जापुर, मथुरा, इलाहाबाद, बिहार के भोजपुर क्षेत्रों में गाया जाता है। तो आपने देखा गाने की जगह अलग अलग है, सेम चीज है। धमार और होरी सेम चीज है, बस ये कि थोड़ा धीमे गाएंगे तो धमार हो जाएगा, तेज गाएंगे तो होरी हो जाएगा, है ना। तो दिलचस्प बात यह कि होरी में शास्त्रीय और शास्त्रीय संगीत दोनों तरह के संबंध है। ये रचनाएं मुख्य रूप से राधा कृष्ण के प्रेम प्रसंगों पर आधारित है और ये वृंदावन से जुड़ी हुई मानी जाती है। तो बरसाना, मथुरा, वृंदावन में अगर गाएंगे तो धमार, और अगर आप इसे बनारस, मिर्जापुर, मथुरा या इलाहाबाद साइड में गाएंगे तो ये क्या कहलाता है? होरी कहलाता है। दोनों सेम चीजें, बस थोड़ा सा अंतर है। आगे जाते हैं। जब धमार को हल्के तालों में गाया जाता है और ठुमरी के तत्वों को शामिल करते हैं तो इसकी रचना होरी होती है। होरी को राग काफी में गाया जाता है, सबसे ज्यादा गाई जाती है। और भी रागों में गा सकते हैं, लेकिन होरी में जो गाया जाने वाला राग है, होरी किस राग में गाई जाती है? काफी नाम के राग में गाई जाती है। आगे आता है टप्पा। टप्पा, इसकी उत्पत्ति 18वीं शताब्दी के ईस्वी के अंत में उत्तर पश्चिम भारत के ऊंट सवारों से हुई थी, जो गायन के उद्देश्य थे, जो गायन के उद्देश्य से स्थानीय मुहावरों और वाक्यांशों का उपयोग करते थे। अवध के नवाब आसफुद्दौला के दरबारी गायक थे। कौन? मियां गुलाम नबी सॉरी और सॉरी मियां, सॉरी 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 सॉरी, ये किसके? टप्पा गायन। टप्पा क्या है? राजस्थान से आता है। ऊंट सवार जो होते थे वो लोग वाक्यांशों, मुहावरों और अरे बींदड़ी, ये सब जो था वो उस तरह से गाया करते थे। तो इसको नवाब आसफुद्दौला के दरबारी गायक में लेकर के आए थे। इसमें वाक्यांशों के त्वरित मोड़ के लिए विख्यात है। बाद में पंजाब के गायकों ने इस श्रेणी के अंतर्गत उच्च गीतों वाले गानों की शुरुआत की है। इस शैली को लोकप्रिय बनाने वाले कलाकार हैं मियां सोदी, ग्वालियर घराने के पंडित लक्ष्मण राव और सन्नो खुराना, जो रामपुर सहसावाना घराना के हैं। तो प्रमुख इसके जो रहे सॉरी सॉरी यानी नबी सॉरी और सॉरी मियां, मियां सोडी और ग्वालियर घराने के पंडित लक्ष्मण राव, ये किसके हैं? टप्पा के। ये ऐसी चीजें चल रही हैं जो अब काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट था वो ऑलमोस्ट हो चुका है। गजल, गजल तो आप सभी को पता है। गजल के लिए गुलाम अली काफी फेमस है। गुलाम अली किस घराने से आते हैं? ये आपके किस घराने से आते हैं? गुलाम अली। बताया था मैंने बहुत चिल्ला चिल्ला के, गुलाम अली।
बेगम अख्तर, मलिकाए गजल, गजल की रानी, नायरा नूर, अमानत अली खान और जगजीत सिंह, सुरैया, जमाल शेख, कुंदनलाल सहगल और मेहंदी हसन के नाम से भी जाना जाता है, जो गजल गाते रहे हैं। गजल को जो सबसे पहले गाया था वो अमीर खुसरो ने गाया था। गजल इसका फारसी प्रभाव है, मतलब ये हिंदुस्तानी संगीत में पार्शियन म्यूजिक को मिलाकर के गजल गाई जाती है। तो जगजीत सिंह जो है उससे संबंधित है। ठीक, चलो आगे बढ़ते हैं। राग सागर, राग सागर जो है ये किसी पर्टिकुलर गायन का नहीं है। राग सागर यानी कि इसमें एक ही गाने के अंदर कई सारे राग आपको देखने को मिलेंगे। तो जब इसको मिलाकर के गाया जाता है, कई सारे रागों को मिलाकर गाया जाता है, तो इसे राग सागर कहा जाता है। इसे क्या कहा जाता है? राग सागर। आठ से बारह अलग अलग राग और गीत रागों के परिवर्तन के संकेत देते हैं। इस शैली की विशेषता इसी बात पर निर्भर करती है कि रागों के परिवर्तन के साथ साथ संगीत मार्ग कितनी सहजता से बदलते हैं, तो इसे राग सागर कहा जाता है इस तरीके के गायन को। आखिरी आखिरी है चातुरंग। चातुरंग में क्या है कि उसमें ख्याल भी गा लो, तराना भी गा लो, सरगम भी गा लो, पखावज का एक पारण भी गा लो। मतलब सबसे पहले शुरू में तेज ख्याल गाया जाएगा, फिर तराना छोटा सा गाया जाएगा, फिर सरगम गाई जाएगी। तो ये सब मिला के अगर बना दिया जाता है तो उसे कहते हैं चातुरंग। चातुरंग मतलब इसमें चार रंग हैं। कितने रंग हैं? चार। कौन कौन से? अब पूछा जाता था कि चातुरंग के अंदर कौन कौन से रंग है, तो तेज ख्याल, तराना, सरगम, तबला का या पखावज का तो कुछ वो बजाया जाएगा, उसको भी शामिल करना है पारण। मतलब ये पूरी तरह से एक कंप्लीट म्यूजिक बनता है। ख्याल गाया, फिर छोटा सा तराना गाया, फिर उसके बाद सरगम गाई गई और फिर तबले के ऊपर उसको एंड किया गया। तो ये जो है पूरा पूरा क्या बनता है? चातुरंग बनता है। ये क्या है? चातुरंग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब कर्नाटिक म्यूजिक की बात करें, दो लाइन पर कर्नाटक म्यूजिक में। देखिए, भारतीय शास्त्रीय म्यूजिक में दो पार्ट है, हिंदुस्तानी म्यूजिक और कर्नाटक। अभी तो हम जो बात कर रहे थे वो नॉर्थ इंडिया की म्यूजिक की बात कर रहे थे, उसमें बहुत सारे चेंजेस आए हैं, लेकिन कर्नाटक म्यूजिक में उतने चेंजेस नहीं है। कर्नाटक म्यूजिक उस टाइम जैसा था अमीर खुसरो के जमाने में, आज भी लगभग वैसा है। इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसको बगैर वाद्य यंत्रों के नहीं गाया जा सकता। इनमें जिन वाद्य यंत्रों का प्रयोग मुख्यतः होता है वो होता है मंजीरा, कंजीरा भी आप कह सकते हैं, मृदंगम है ना, तानपुरा, इस तरीके के इसमें प्रयोग किए जाते हैं। वीणा भी इसमें प्रयोग की जाती है। तो विद्यारण्य एक संगीतकार थे, उनका उन्होंने किताब लिखी थी संगीत सार को कर्नाटक संगीत का अग्रदूत माना जाता है। सत्रहवीं शताब्दी के मध्य में वेंकट मुखी ने चतुर्दंडी प्रकाशिका लिखी, जो कर्नाटक संगीत की आधारशिला बन गई है। कर्नाटक संगीत में बहत्तर राग प्रणालियों को उल्लेख मिलता है, जिसे कहा जाता है मेला करता राग। बीसवीं शताब्दी में विष्णु नारायण भारत खंडे द्वारा कर्नाटक संगीत को और लोकप्रिय बनाया गया। तो कर्नाटक संगीत का से डायरेक्ट प्रश्न इसमें घराने वराने है नहीं, इसमें डायरेक्ट पूछा जाएगा कि विष्णु नारायण भात खंडे का संबंध किस म्यूजिक से है, हिंदुस्तानी म्यूजिक से है कि कर्नाटिक म्यूजिक से? तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? कर्नाटिक म्यूजिक से। इसके फीचर की बात करें तो कर्नाटक गायन तीन चरणों में होता है। शुरू में रागम होता है, फिर बचा खाली समय है, ये एक काम चलाऊ अलापना है। मतलब मान लीजिए अभी गाना शुरू नहीं हो रहा है, लोग आ रहे हैं, जा रहे हैं, तो एक रागम शुरू कर दिया जाता है, जिसे हम अलाप भी कह सकते हैं, लाइक अलाप। इसके बाद तानम होता है जो लयबद्ध इंटरकनेक्टर है, और फिर पल्लवी जो एक ताल के लिए माधुर्य स्थापित करती है। तो कर्नाटक संगीत में तीन चरण है, रागम, अलाप, रागम और क्या था दूसरा, तानम। रागम, तानम और पल्लवी। रागम, तानम, पल्लवी, ये किस म्यूजिक के पार्ट हैं? ये आपके कर्नाटक यानी दक्षिण भारतीय संगीत के पार्ट हैं। दो लोकप्रिय संस्करण हैं, दो तरीके से गाया जाता है, एक कृति और कृतनीय। कृति मतलब गाने पर जोर दिया जाएगा, अच्छा गाना लिखा हो, प्रॉपर सुर लय ताल हो, और कृतनीय संगीत पर जोर दिया जाता है, यानी कि उसका म्यूजिक बेटर हो। तो कृति और कृतनीय, कृतनीय है ना, कृति और कृतनई, कृति और कृतनई। कृति में गाने पर जोर देंगे और कृतनई पर किस पर जोर देंगे? संगीत पर जोर देंगे, ठीक है। तो कर्नाटक संगीत कितने पार्ट में गाया जाता है? तीन, रागम, तानम, पल्लवी। रागम जो है वो खाली टाइम में लोग आ रहे हैं जा रहे हैं तो गाया जा रहा है, आलापना है एक तरह से, आलाप गाया जाएगा। फिर मेन इंटरकनेक्टर कौन सा होगा? तानम होगा, तान करी जा रही है। फिर पल्लवी, उसका उपसंहार किया जाएगा, ठीक है। हाँ, आप क्या करेंगे यार, ये हमेशा से चलता रहा रहा है पावर का मामला। पुरंदर दास, अब समझो गणित मैं बताता हूं। ये बताओ हिंदुस्तानी म्यूजिक को शुरुआत करने में सबसे पहला नाम मैंने कौन सा लिया था जिसके नाम से हिंदुस्तानी म्यूजिक वाकई में चला? देखो अमीर खुसरो दरबारी कवि था और कहीं ना कहीं राजा से उसके संबंध अच्छे रहे होंगे, तो इसलिए उसकी बात राजा मानता था। वो क्या करता था, लोगों से सीख सीख के आगे बढ़ता था, लिखता था, पढ़ता था, उसको पता था इतिहास जो लिखा जाएगा उसी को। अब बाकी हमारे जो संगीतकार थे स्वामी हरिदास, गोपाल दास, वो गाने में ही व्यस्त रहे। तो सबसे पहले मैंने नाम लिया होगा, आपको याद होगा, स्वामी हरिदास लिया था। देखिए अगर शुरू से पढ़े होंगे तो नहीं बाउंस करेगा, ऐसा कुछ बाउंस करने वाला था नहीं, और ऐसा कुछ मैंने गणित भी नहीं पढ़ाई है यहाँ पर। शेयर कराओ थोड़ा सा, लाइक नहीं किए हो यार तुम लोग, बहुत गलत बात है। बताओ सबसे पहला नाम मैंने कौन सा बताया था? तुम लोग कहाँ चले गए, सो रहे हो क्या? बताओ, तुम एक क्लास नहीं कर सकते, मैंने इतना बढ़िया क्लास करा दिया तुमको।
पहले मैंने नाम लिया था स्वामी हरिदास का। स्वामी हरिदास जो थे वो पुरंदर दास के शिष्य थे, समझो। यानी हिंदुस्तानी म्यूजिक निकला कहां से? कर्नाटक म्यूजिक से। पुरंदर दास को पितामह या कर्नाटक संगीत के प्रमुख संस्थापक समर्थक माना जाता है। इसके अलावा Tyagaraja, D K Pattammal, Shyama Shastri, M L Basant Kumari, Muthuswami Dikshitar और एम एस सुब्बुलक्ष्मी प्रमुख दक्षिण भारतीय संगीतकार माने जाते हैं। Tyagaraja, D K Pattammal, Shyama Shastri, M L Vasant Kumari, Muthuswami Dikshitar and M S Subbulakshmi, इनका नाम याद रखिएगा। ठीक है, तो ये क्या हो गया? कर्नाटिक म्यूजिक हो गया। अब हमने जो पढ़ा है उससे SSC ने जो प्रश्न पूछे हैं वो प्रीवियस ईयर, एक एक करके आप प्रश्नों का उत्तर देंगे, ध्यान से पढ़ें और उत्तर करें। कुमार गंधर्व एक प्रसिद्ध गायक संगीत की निम्नलिखित शैलियों में से किससे संबंधित है? कुमार गंधर्व नाम आया है बीच में, याद करना। फॉक म्यूजिक से है, कर्नाटिक म्यूजिक से है, हिंदुस्तानी क्लासिकल से है या सूफी म्यूजिक से है? कहीं पर मैंने इनका नाम लिया है कुमार गंधर्व का, बताओ आंसर करो अब, चलो चलो आंसर करो, कुछ तो करो, ए बी सी डी कुछ तो करो मेरे लाल। तो इनका संबंध है हिंदुस्तानी म्यूजिक से। किससे संबंध है? हिंदुस्तानी म्यूजिक से। याद आया? बहुत अच्छे। अगला याद करो, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के पुरोधा पंडित जसराज निम्नलिखित में से किस घराने के प्रस्तावक थे? पंडित जसराज किस घराने के प्रस्तावक हैं? ग्वालियर, किराना, मेवाती या डागर? पंडित जसराज, मैंने वहां पर लाल रंग किया हुआ था पंडित जसराज पे। आप अगर देखेंगे तो प्रॉपर इंटरकनेक्ट करेंगे, SSC इससे बाहर प्रश्न नहीं पूछेगा। मात्र दो घंटे, डेढ़ घंटे की क्लास हुई है, डेढ़ घंटे में मैंने पूरा इंडियन क्लासिकल म्यूजिक खत्म किया है। मेवाती घराने से, किस घराने से संबंधित है? मेवाती घराने से। आंसर करते जाओ, मेवाती घराने से। आगे बढ़ो, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत गायक पंडित भीमसेन जोशी किस घराने के अनुयायी थे? पंडित भीमसेन जोशी, जिसके बारे में मैंने बताया था, सर्वाधिक सबसे चमकता सितारा, न्यूयॉर्क में गए थे, पोस्टर बटे थे इनके नाम के, बताया था भीमसेन जोशी किस घराने के हैं? याद करो, किस घराने के हैं? किराना घराने के। किस घराने के हैं? किराना घराने के। याद करोगे, एक बार और पढ़ोगे याद हो जाएगा। प्रसिद्ध गायिका एम एल बसंता कुमारी निम्नलिखित में से किसके लिए जानी जाती थी? Folk music, Carnatic music, Hindustani music या सूफी म्यूजिक? M L Vasanta Kumari. अभी अगर आप देखोगे तो हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखों को फारसी किया। मैंने जो मैंने जो कंटेंट बनाया है ना, तोड़ नहीं है उस कंटेंट का, तुम लोग को भले ही मजाक लगे। आओ भाई, क्या दिक्कत है तुम्हारी साथ? ये देखो लिखा है M L Vasanta Kumari Karnataka music के अंतर्गत। SSC पूछ भी उतना ही पाया है जितना मैंने लिखा है।
सारे क्वेश्चन है। एम एल वसंता कुमारी किससे संबंधित है? कर्नाटिक म्यूजिक से। आगे, किशोरी अमोनकर नाम लिखवाया था, किस घराने से है किशोरी अमोनकर? बताओ बताओ बताओ। किशोरी अमोनकर ये किससे है? अतरौली ग्वालियर घराने से, जयपुर अतरौली घराने से। अतरौली ग्वालियर नहीं, जयपुर अतरौली घराना है। ये किस घराने से घराने से संबंधित है? जयपुर अतरौली घराने। किशोरी अमोनकर मैंने दो बार बताया था, ठीक। आगे जाओ। निम्नलिखित में से ठुमरी गायन विशेषज्ञता का कौन सा युग्म सही है? पूरब काफी धीमा और स्थिर, पंजाब अधिक स्थिर। कौन सा सही है? अधिक अस्थिर। अधिक अस्थिर मतलब तेजी से जाएगा, मतलब वो स्थिर नहीं है, जल्दी जल्दी बदलेगा। कौन सा सही है? दोनों सही है, एक और दो दोनों सही है। कौन सा सही है? एक और दो दोनों सही है। आगे, उस्ताद बड़े गुलाम अली खान कम उम्र में अपने पिता से निम्नलिखित में से किस घराने से संगीत सीखा? गुलाम अली खान किस घराने से है? गुलाम अली खान किस घराने से भैया, कोई बताएगा? गुलाम अली खान किस घराने से? पटियाला घराने से, जिसको कसूर पटियाला घराना भी कहा जाता है। किस घराने से? कसूर पटियाला घराने से। फटाफट करते जाओ। सार्वजनिक सेवा के लिए रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय संगीतकार कौन है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले संगीतकार हैं M S Subbulakshmi. M S Subbulakshmi जो है कर्नाटक से बिलोंग करती हैं, कर्नाटक म्यूजिक से हैं। बड़े फतेह अली खान और अली बख्श जनरल खान द्वारा कौन सा घराना बनाया गया था? सेम क्वेश्चन है, देखो बड़े फतेह अली खान और अली बख्श, अब तुम पढ़ ना पाओ, तुम्हारा मन ना करे तो बात अलग है, इससे बेहतर कंटेंट कहीं उपलब्ध है ही नहीं, इतना कंटेंट कहीं उपलब्ध नहीं है, हो तो ढूंढ लेना। तो बड़े फतेह अली खान और अली बख्श जनरल खान द्वारा कौन सा घराना प्रतिपादित किया गया था? बताओ भाई। क्या पटियाला घराना? नहीं। कालू मियां द्वारा के भिंडी बाजार घराना? नहीं, वो तो कुछ और थे। आगरा का घराना खुदा गुग्गे बख्श द्वारा। ग्वालियर घराना मुझे लग रहा है, है? पटियाला घराना है, सही राइट आंसर पटियाला घराना। पटियाला पटियाला पटियाला। पूरी स्टैटिक कराऊंगा दोस्त, लेकिन पेड बैच में करा रहा हूं, है ना। जैसे तुम्हें प्लीज बुरा मत मानना, बट कुछ चीजों को बनाए रखने के लिए, ये जिस आदमी ने बनाई होगी स्लाइड, हिंदी में बनाई होगी, अंग्रेजी में बनाई होगी, है ना, उसने समाज सेवा के लिए तो बनाई नहीं होगी। समझो बात को, फ्री में नहीं मिलता ये सब। वायलिन वादक एल सुब्रमण्यम विश्व स्तर पर संगीत के निम्नलिखित शैलियों में से किसके लिए प्रसिद्ध है? एल सुब्रमण्यम, एल सुब्रमण्यम तो ये आपके प्रसिद्ध है कर्नाटिक म्यूजिक के लिए। किसके लिए प्रसिद्ध है? कर्नाटिक।
आगे बढ़ो। चक्री एक समूह गीत है जो लोक संगीत का सबसे लोकप्रिय रूप है। ये कहां गाया जाता है? देखिए जो आपको पीडीएफ देंगे, मैंने आपको मेन सॉन्ग करा दिए हैं। हर स्टेट का एक स्पेशल फोक सॉन्ग होता है, उसकी टेबल पीडीएफ में पड़ी हुई है, उसकी डिटेल भी पीडीएफ में दी गई है। केवल आप उतना एक बार जरूर पढ़ लें, है ना, वो मत स्किप करें, वो पीडीएफ में पड़ा हुआ है। जो आपको पीडीएफ दी गई है उस पीडीएफ के अंदर वो पड़ा हुआ है। जिसको बैच ज्वाइन करना है आप बैच ज्वाइन कर सकते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो चक्री जो है ये आपका जम्मू कश्मीर का है। कहां का है? जम्मू कश्मीर का। आगे, साबरी बंधु अजीज वारसी और नुसरत फतेह अली खान किस गायन शैली से संबंधित है? ये तो पता कर लोगे। नुसरत फतेह अली खान कव्वाली। भारतीय शास्त्रीय संगीत में सरोद सम्राट के नाम से किसे जाना जाता है? ये इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन आ गया तो मैं बता देता हूं, अमजद अली खान को। किसको जानते हैं? अमजद अली खान जी को, सरोद सम्राट। ये इंस्ट्रूमेंट का क्वेश्चन है, इंस्ट्रूमेंट में आएगा। अब्दुल करीम खान हिंदुस्तानी संगीत के किस स्कूल के प्रतिपादक है? अब्दुल करीम खान, याद करो, बताया था। अब्दुल करीम खान, का से करीम, का से किराना, राइट आंसर किराना। अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान, बताया था ना, अब्दुल करीम और वाहिद खान ने बनाया था किराना घराना, तो का से करीम, का से किराना, ये तो नहीं भूलोगे तुम कभी। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत के प्रतिपादक गंगूबाई हंगल हिंदुस्तानी ख्याल परिवार के घराने की थी। गंगूबाई हंगल किस घराने की थी? जोहराबाई आगरे वाली। आगरे वाली तो नहीं है ये, उनकी फोटो उधर लगी हुई थी गंगूबाई हंगल की, याद करो, एक बच्चे को बैठाए हुए हैं अपने साथ। आगरा, किनारा, किराना, ग्वालियर, पटियाला मुझे लग रहा है, पता नहीं क्यों। अरे किराना की है गंगूबाई हंगल, किसकी है? किराने की। देखो मैं भी भूल जाता हूं लेकिन फिर भी रिलेट करने, तो अब जब क्वेश्चन कर लोगे तो बिल्कुल नहीं भूलोगे। गंगूबाई हंगल किराना। और इस पीडीएफ में आपको पिछले जितने भी पुरस्कार दिए गए वो सारे। किस भारतीय संगीतकार ने ओस्लो में 2014 नोबेल शांति पुरस्कार समारोह में राग फॉर पीस का प्रदर्शन किया था? राग फॉर पीस का प्रदर्शन किसने किया था? अमजद अली खान ने। 2014 में राग फॉर पीस का प्रदर्शन किसने किया था? अमजद अली खान, सरोद सम्राट। लाइक नहीं किए तुम लोग। निम्नलिखित में किसके बारे में कहा जाता है कि उसने हिंदुस्तानी संगीत को कई रागों और धुनों की रचना की थी? ये तो आप बता दो, ये तो पता होगा। बैच परचेज नहीं हो पा रहा? बिल्कुल परचेज होगा भाई, क्यों नहीं परचेज होगा? मैं बड़ा दुखी हूं, तुम लोगों ने लाइक नहीं किया वीडियो को। लाइक तो कर ही सकते थे भाई, है? इतना बेहतरीन वीडियो बनाया, तुम लोग को पसंद नहीं आया, गलत बात है, बहुत गलत बात है।
चलो भाई करो। किसे हिंदुस्तानी संगीत के कई रागों और धुनों की रचना की है? तो वो है भैया तानसेन। तानसेन ने की है, तानसेन। वेरी गुड शुभम। अगला, निम्नलिखित में से ग्रैमी पुरस्कार जीतने वाली पहली भारतीय महिला संगीतकार कौन थी? शाल्मली खोलगड़े, श्वेता पंडित, तन्वी शाह, नीति मोहन। पहली ग्रैमी पुरस्कार संगीत के क्षेत्र में दिया जाता है तन्वी शाह। कौन थी? तन्वी शाह। ये एब्सर्ड क्वेश्चन था। पद्म भूषण किशोरी अमोनकर किस घराने से संबंधित? तो किशोरी अमोनकर के तो पीछे ही पड़ गए ये। किशोरी अमोनकर किसके हैं? जयपुर अतरौली घराने से। कहां से हैं? जयपुर अतरौली घराने से किशोरी अमोनकर, ये तो याद ही हो जाएंगी। अब्दुल करीम खान और अब्दुल वाहिद खान ने किस घराने का संस्थापन किया था? देखो आया फिर घूम फिर के वही क्वेश्चन। आगरा का घराना पुराना, किराना किराना, कर से करीम, का से किराना, के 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 के, के किरण। न्यूरा, नूरान सिस्टर्स भारतीय संगीत में निम्नलिखित में से किस विधा के लिए प्रसिद्ध है? नूरान सिस्टर्स के गाने सुने ही होंगे तुम लोगों ने, सुने नूरान सिस्टर्स? टुंग टुंग बज टुंग टुंग बज टुंग टुंग ते ढोल बजदा, सिंग इज ब्लिंग क्या गाना सुना है? टुंग टुंग बज टुंग टुंग बज टुंग टुंग द ढोल बजदा। सूफी गाती हैं नूरानी सिस्टर, नूरान सिस्टर्स के गाने। अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू, है ना, सुना है कि नहीं? मेरे वीर दा ब्याह, सोन खा सोना मेले दी, ऐसा कौन गाना है? सोन कना मेले दी, यार दा दीवाना होगा कुछ, अल्लाह तो याद ही होगा। नूरान सिस्टर सूफी में गाती हैं दोनों बहनें, कई फिल्मों में इनके गाने आजकल आ रहे हैं, कई फिल्मों में। आगे मामे खान, एक भारतीय इंडियन ऑयल में आए थे ये मामे खान, इनके ऊपर प्रश्न पूछ लिया। राजस्थान के फोक गायक हैं मामे खान, किसमें आए थे? इंडियन ऑयल में आए थे। देखो इंडियन आइडल में, ऑयल में नहीं, इंडियन आइडल में। नेक्स्ट, निम्नलिखित भारतीय शास्त्रीय संगीतकारों में किसको सबसे पहले भारत रत्न, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान से सम्मानित किया? क्या प्रश्न है? ऐसा कौन सा संगीतकार है जिसे सबसे पहले भारत रत्न दिया गया? दिए में रविशंकर, बिस्मिल्लाह खान, लता मंगेशकर, मदुरई सुब्बलक्ष्मी, एम एस सुब्बलक्ष्मी। और मैं बताऊं, रविशंकर को भी मिला है, बिस्मिल्लाह खान को भी मिला है, लता मंगेशकर को भी मिला है और एम एस सुब्बुलक्ष्मी को भी मिला है, सबको मिला है भारत रत्न। तो राइट आंसर है एम एस सुब्बुलक्ष्मी। 1998 में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, उन्नीस सौ अट्ठानवे। M S Subbulakshmi Carnatic music से। सर्वश्रेष्ठ मूल संगीत के लिए ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय संगीतकार जय हो A R Rahman, Slumdog Millionaire के लिए, है ना, स्लम डॉग मिलियनेयर के लिए ए आर रहमान को ऑस्कर मिला था। पंडित रविशंकर किस शैली के लिए प्रसिद्ध है? Hindustan classical instrumental. Ravishankar क्या बजाते हैं? वीणा बजाते हैं, वीणा नहीं, वीणा सितार बजाते हैं, सितार टाइप वीणा जो होती है वो बजाते हैं पंडित रविशंकर।
That's all. उम्मीद करता हूं कि आपको मजा आया होगा। खत्म हो गया बैटरी भी, एंड टाइम पे बैटरी ने धोखा दिया, बट थोड़ी देर हम लोग बातचीत करेंगे, फिर उसके बाद आप चले जाना। खत्म हो गया है, कंटेंट भी खत्म हो गया। कब से गया है मैं तो इधर देख ही नहीं रहा था। 548 आई थिंक अभी गया है ना तुरंत। ये लास्ट वाला आपने देख लिया था ना, ए आर रहमान वाला, ए आर रहमान वाला देख लिया था ना, ठीक है। तो लास्ट क्वेश्चन पे ही है, then we have to move. और आई थिंक मैंने आपको पूरा कंप्लीट करा दिया है। ये जो मैं पीडीएफ दूंगा ये पढ़ लेना, जो पीडीएफ आपके पास है वो पढ़ लेना, दोनों पीडीएफ पढ़ लोगे, इससे एक भी प्रश्न आपका बाहर नहीं जाएगा, ठीक है। एक भी प्रश्न जो है वो आपका बाहर नहीं जाएगा। आई थिंक आपको मजा आया होगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जो लोग बैच ज्वाइन करना चाहते हैं इसी तरीके से हमारी क्लासेस जाएंगी। अगर आपको कोई और सजेशन है, आप चाहते हो कि सर इस तरह से कर देते, देखिए मैंने कोशिश की है कि थोड़ा सा ये इंटरटेनिंग बना रहे, क्योंकि अगर मैं इसके अंदर और डिटेल में जाऊंगा तो हर एक घराने की एक स्पेशल शैली है, उसका एक वीडियो बनाया जा सकता है कि हाँ इस शैली का ये ऐसा है, ये लोग ऐसा गाते हैं, ये देखो ये ग्वालियर घराना, ये आगरा घराना, तो वो बहुत ज़्यादा डिटेल हो जाएगा और इतना डिटेल आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं है, मतलब उतना आना नहीं है आपको। आना जो है, आप देखो मोस्टली क्वेश्चन क्वेश्चन यही है कि ये आदमी किस घराने से है। मैंने आपको सारे दे दिए हैं, मैंने कुछ भी छोड़ा नहीं है जितना मैं कर सकता हूँ। अब अगले अगले पार्ट में हम लोग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट कर लेंगे। आई थिंक मुझे लगता है कि डेढ़ घंटे के आसपास की क्लास हुई है, एक घंटे उनचास मिनट की क्लास हुई है, तो बहुत बड़ा क्लास भी नहीं है, आप आराम से कर सकते हो। कंटेंट ज़्यादा है, एक बार पीडीएफ पढ़ लो, एक बार वीडियो देख लो, एक बार पीडीएफ पढ़ लो, एक बार वीडियो देख लो, दो बार ये काम कर लो, सारे आपको याद हो जाएंगे, कहीं पर भी आपको कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। कोई सजेशन हो, कोई हो तो बताइए। जिन लोगों को बैच परचेज करना है they can purchase on description link में आपको दिया गया है, कमेंट के वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको लिंक दे दिया गया है, वहां से आप बैच परचेज कर सकते हैं। ध्यान रखिए बैच परचेज कर लीजिए, वरना दो तारीख को ये हाइप हो जाएगा, ठीक है। चलो बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिएगा अपना, बहुत मजा आया। और once again happy new year. बहुत जाइए एंजॉय करिए। मैं भी जा रहा हूँ हैप्पी न्यू ईयर मनाने। अब मेरी आज भी कोई क्लास नहीं है, कल भी कोई क्लास नहीं है, अब मैं एंजॉय करूंगा। That's all, thank you so much, bye bye, take care, ध्यान रखिएगा अपना।